Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 15th of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 15 दिसंबर 2023 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम। वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो आप लोग इंस्टाग्राम पे भी जा सकते हो। वहाँ पे जाके फिर से लिखना Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी चौदह हज़ार के आसपास लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है अल्मोड़ा फॉल्ट को, ये क्या है और कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2008 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which of the following are the public sector undertakings of the government of India? सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये देखना होगा, यहाँ पे अलग अलग तीन कंपनियों के नाम दिए गए हैं। पहला Balmer Lawrie and company limited, दूसरा ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, तीसरा educational consultants of India limited. तो इन तीनों कंपनियों में से कौन कौन सी सरकार की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं ये आपने बताना है। ये ऑप्शन दिए गए हैं, option number A one and two only, B two and three only, C one and three only, या फिर डी तीनों की तीनों हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इंडिया आर्मेनिया के रिलेशंस के बारे में। थोड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, स्पेशली जीएस पेपर नंबर टू हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। और दूसरी चीज़ आपको ये भी जानने को मिलेगा आखिरकार जो अज़रबैजान है वो इंडिया के अगेंस्ट में क्यों इतना जाता जा रहा है। पहली चीज़ आपने ये समझना होगा कि हम इस आर्टिकल को क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हाल ही में बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं, रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं, जहां पर बोला है अज़रबैजान के जो वहां पे प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बिल्कुल आप कह सकते हो खुली वार्निंग दी है कि भाई जो इंडिया और फ्रांस हैं ये दोनों मिलकर कहीं ना कहीं एक युद्ध करवा सकते हैं। आज के समय पर जिस तरीके की एक्टिविटीज़ इंडिया और फ्रांस के थ्रू की जा रही है आर्मेनिया में, इससे डिजास्टर क्रिएट हो सकता है, ऐसा खुद अज़रबैजान के प्रेसिडेंट का कहना है। अब कहोगे अज़रबैजान आर्मेनिया क्या है? दोनों अलग अलग देश हैं दोस्तों, जिनके बीच में लंबे समय से कॉन्फ्लिक्ट चलते हुए नजर आ रहे हैं। पहले मैं आपको थोड़ा मैप दिखा देता हूं, कुछ बेसिक चीज़ें समझा देता हूं, फिर उसके बाद आपको इसके रिगार्डिंग पूरी क्लियरेंस मिलेगी। साथ ही साथ में टर्की का यहाँ पे क्या रोल है वो भी आपको जानने को मिल जाएगा।
सबसे पहले यहाँ पे अगर हम लोग वर्ल्ड मैप को देखें तो ये हमारा पूरा का पूरा वर्ल्ड मैप हुआ। इधर आपने जाना है मिडिल ईस्ट की साइड में, जस्ट ऊपर अगर आप यहाँ पर दोस्तों देखते हो तो ये टर्की आपको नजर आएगा। टर्की के बराबर में यहाँ पर अर्मेनिया, अजरबैजान दोनों देश हैं। अगर मैं इसको जूम कर दूं इस तरीके से तो थोड़ा सा आप यहाँ पे नज़र मार पा रहे होंगे, ठीक है। ये रहा टर्की, उसके बाद ये आपको बराबर में अजरबैजान नजर आ रहा होगा, अजरबैजान के बराबर में अर्मेनिया है, ठीक है। अब इस पोर्शन को थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ये वाला पोर्शन, इसी को हम लोग थोड़ा जूम करेंगे। चलो जूम करके देखते हैं, एक सेकेंड रुक जाओ। हाँ, अब यहाँ पर दोस्तों आप ये देखोगे तो ये हमने इसको जूम कर दिया है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा क्लियर दिख रहा होगा, ये है अर्मेनिया और इसके बगल में है अजरबैजान। इसके बीच में ये थोड़ा सा जो डार्क कलर का रीजन दिखाया है, इसका नाम भी ध्यान रखना, नोगोर्नो काराबख। ये नाम जो है अब की बार 2023 में UPSC ने प्रीलिम्स के अंदर सवाल पूछ लिया था, याद होगा आपको, ठीक है। अब नोगोर्नो काराबख रीजन इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि दोस्तों इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर अर्मेनिया और अजरबैजान में लंबे समय से जंग छिड़ती रहती है, लड़ाइयाँ होती रहती हैं। अर्मेनिया बोलता है ये जो पर्टिकुलर एरिया है ये मुझे बिलोंग करता है, अजरबैजान बोलता है नहीं ये एरिया हमको बिलोंग करता है। और रिसेंटली जो यहाँ पे वॉर हुई थी उसमें अजरबैजान ने इस हिस्से को अर्मेनिया से काट कर अपने हिस्से के अंदर में ऐड कर रखा है। तो अजरबैजान का एक काफ़ी बड़ा कंट्रोल यहाँ पर नगोर्नो काराबख पर देखने को मिलता है, जबकि नगोर्नो काराबख के लोग यहाँ पर डिमांड करते हैं कि हमें यार अलग रहना है, ना हमें अर्मेनिया के साथ जाना है ना अजरबैजान के साथ में जाना है। अब इसकी थोड़ी और डिटेलिंग्स देखना है क्योंकि मैप को लेकर भी हर साल क्वेश्चंस बनते हैं। तो यहाँ पर आपको अजरबैजान नजर आएगा, इसकी कैपिटल हो गई बाकू। यहाँ पे अर्मेनिया है, इसकी कैपिटल हो गई येरेवन, ठीक है। अजरबैजान का लोकेशन देखोगे तो इसके पास आसपास कौन कौन सी कंट्रीज है जो कि इससे बाउंड्रीज को शेयर कर रही हैं, तो इसके नॉर्थ में आपको रशिया देखने को मिल जाएगा, इसके ईस्ट में आपको कैस्पियन सी देखने को मिल जाएगा और इसके साउथ में आपको ईरान देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर वेस्ट की बात करेंगे तो इधर ये अर्मेनिया देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब इसी तरीके से अर्मेनिया के लोकेशन को देखें तो ऊपर इसके नॉर्थ में है जॉर्जिया और इसके वेस्ट में है टर्की, ईस्ट में है अजरबैजान और इसके ये जो पर्टिकुलर आर्मेनिया है इसके साउथ में है ईरान, ठीक है। तो ये दोस्तों इसकी पर्टिकुलर लोकेशन हो गई। बीच में नगोर्नो काराबख, नगोर्नो काराबख का क्या इंपॉर्टेंट रिलेशन है और ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है वो हमने यहाँ पर अभी समझा। फिलहाल आप थोड़ा ये डिस्कस करते हैं कि हम लोग अभी जो थंबनेल बनाकर बैठे हैं वो क्या बात करता है। तो दोस्तों थंबनेल में यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा, डायरेक्टली यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि जो अजरबैजान है वो काफ़ी भड़क चुका है भारत और फ्रांस के ऊपर में। उसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि इंडिया और फ्रांस दोनों मिलकर अर्मेनिया को वेपन्स की सप्लाई करते हैं। सप्लाई क्या करते हैं? अर्मेनिया हमसे वेपन्स को परचेज करता है। अर्मेनिया और भारत के जो डिफेंस वाले रिलेशंस हैं दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत हैं। अलग अलग प्रकार के हथियार अर्मेनिया ने भारत से परचेज करे हैं। तो कहोगे इसमें क्या दिक्कत है, उसकी मर्जी परचेज करता रहे। नहीं, अर्मेनिया यहाँ पर लगातार परचेज कर रहा है, अपना स्टॉक भर रहा है वेपन से।
अब काफ़ी सारी कंट्रीज़ का सपोर्ट मिला है, यूएसए का सपोर्ट मिल रहा है अर्मेनिया को, फ्रांस का सपोर्ट मिल रहा है, फ्रांस काफ़ी सारे वेपन्स दे रहा है, इंडिया वेपन्स दे रहा है यहाँ पर अर्मेनिया को, तो वेपन्स का स्टॉक इकट्ठा कर रहा है। तो कहीं ना कहीं फिर अर्मेनिया इन वेपन्स का यूज़ कर सकता है अजरबैजान के ऊपर में, अजरबैजान के अगेंस्ट में, ठीक है, इस पर्टिकुलर रीजन को गेन करने के लिए। तो दोस्तों इसकी वजह से जो अजरबैजान है वो थोड़ा सा चिंतित भी है और अजरबैजान का कहना यह है कि नए युद्ध का खतरा पैदा हो रहा है, जिसके पीछे का यहाँ पर रीज़न भारत और फ्रांस होगा, क्योंकि ये दोनों अर्मेनिया को वेपन सप्लाई करने से रोक नहीं रहे हैं। अगर आप दोस्तों अजरबैजान और अर्मेनिया इन दोनों को अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा पावरफुल कंट्री आपको अजरबैजान ही देखने को मिलेगा। कंपैरिजन जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे इन दोनों देशों की पॉपुलेशन वगैरह, तो पॉपुलेशन यहाँ पर अजरबैजान की बहुत ज़्यादा है, एक करोड़ के आसपास है, जबकि अर्मेनिया की पॉपुलेशन सत्ताईस से तीस लाख के आसपास है, ठीक है। बाकी और कंपैरिजन करोगे वेपन्स में, मिलिट्री में है, या फिर आप कह सकते हो नेवी पावर आप देख पाओगे, फाइनेंशियल की पावर देख पाओगे, लॉजिस्टिक सपोर्ट आप देख पाओगे, तो हर एक सपोर्ट में कहीं ना कहीं अजरबैजान थोड़ा सा आगे नजर आता है, इसके पास में एक प्लस पॉइंट है। और इतना ही नहीं, अजरबैजान को टर्की का एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिलता है, ठीक है। यहीं पर आपको बराबर में टर्की दिखेगा, ये आपको पीछे टर्की नजर आ रहा होगा, ठीक है। तो टर्की किसे सपोर्ट करता है? अजरबैजान को सपोर्ट करता है। अजरबैजान एक इस्लामिक नेशन है, जबकि अर्मेनिया जो है एक प्योरली क्रिश्चियन नेशन है, ठीक है। तो अजरबैजान को कई सारी कंट्रीज़ के आसपास के कंट्रीज़ का काफ़ी बड़ा सपोर्ट यहाँ पे आता है और लंबे समय से आ रहा है। पाकिस्तान का सपोर्ट अजरबैजान को बहुत बड़ा सपोर्ट होता है, ठीक है। पाकिस्तान तो इवन अर्मेनिया तक, अर्मेनिया के साथ में ऐसा खेलता है कि पाकिस्तान ने अर्मेनिया को एक देश मानना बंद कर दिया। इन्होंने बोला कि अर्मेनिया कोई पर्टिकुलर कंट्री है ही नहीं, इतना यहाँ पे पाकिस्तान कर चुका है, ठीक है। तो अजरबैजान का सपोर्ट आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इसी के बेसिस पर दोस्तों जो अजरबैजान है इन्होंने अपनी जो ये बात है वो रखी है। रीज़न क्या था? रीज़न मैंने आपको यहाँ पे बताया। अभी इस रीज़न को और डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा एग्जाम पर्सपेक्टिव से, स्पेशली यहाँ पे इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जान लेते हैं भारत और अर्मेनिया के जो संबंध हैं वो किस प्रकार से रहे हैं इतिहास में भी और आज के समय। तो अगर आप लोग थोड़ा सा हिस्ट्री देखते हो तो अर्मेनिया और इंडिया दोनों ने लंबे समय से अपने पॉलिटिकल रिलेशंस को इंप्रूव कर रखा है और पिछले साल 2022 में इन दोनों देशों के संबंधों को 30 साल पूरे हो चुके थे। तो सबसे पहली बात दोस्तों, अर्मेनिया आज़ाद होता है या अर्मेनिया को इंडिपेंडेंस मिलता है 1991 में। 1991 में क्यों? आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों अर्मेनिया और अजरबैजान ये दोनों की ही यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करते थे, सोवियत यूनियन का हिस्सा हुआ करते थे। ये आप देख पाओगे, ठीक है। ये सब पहले सोवियत यूनियन का हिस्सा हुआ करता था, यूएसएसआर ऐसा दिखता था, ठीक है। तो यूएसएसआर 1991 में ही तो टूटा था। अब टूटने के बाद में इसमें से 15 कंट्रीज बनी।
अब उस 15 कंट्री में Russia, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, ये सारे के सारे नए देश बनते हुए चले गए। और यहीं पर ये 9 और 10 वाला जो नंबर लिखा हुआ है दोस्तों, ये 9 वाला है अर्मेनिया और 10 वाला है अजरबैजान, ये भी नए नए कंट्रीज बनकर आए। ठीक है, तो 1991 में यहाँ पर ये कंट्रीज बिल्कुल सेपरेट हो चुकी थी, अलग हो चुकी थी। तो अर्मेनिया जब इंडिपेंडेंट हुआ 1991 में, उसके बाद ही अर्मेनिया और भारत के जो रिलेशन है वो री एस्टेब्लिश हो चुके थे। जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है दोस्तों, यहाँ पर इसको तैयार किया गया अर्मेनिया और इंडिया के बीच में 1992 में। 1992 में हमारे संबंध पक्के हो चुके थे। और थोड़ा थोड़ा समय जैसे आगे बढ़ता रहा तो 1999 के अंदर में जो इंडियन एम्बेसी है वो एम्बेसी यहाँ पे आर्मेनिया की कैपिटल येरेवन के अंदर में स्टार्ट की गई। वो एम्बेसी ने काम करना शुरू किया। इतना ही नहीं, अर्मेनिया और इंडिया के जो रिलेशंस है दोस्तों, इनको काफ़ी अच्छा माना जा सकता है। अर्मेनिया, क्योंकि देखो बात है 1995 की, उन्नीस सौ पंचानवे के समय पर अर्मेनिया एकलौता कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स था जिसके साथ में भारत के कोई संबंध थे रशिया के अलावा। ठीक है, तो 1995 में कॉमन ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स के स्पेशली यहाँ पर दो कंट्रीज कह सकते हो, रशिया और अर्मेनिया, इन्हीं दोनों के साथ में भारत के संबंध हुआ करते थे। अब ये कॉमन ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स क्या था? तो दोस्तों ये पर्टिकुलर बॉडी को बनाया गया था 1991 में, जब सोवियत यूनियन टूट गया उसके बाद। और आज के समय पर ये जो कॉमन ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स है, इसमें कुछ कंट्रीज आती हैं जैसे Azerbaijan, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Russia, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Ukraine. तो आप इमेजिन करो ये सारी कंट्रीज आती हैं, लेकिन 1995 में केवल और केवल अर्मेनिया और रशिया के साथ में हमारे संबंध अच्छे हुआ करते थे। और इसी वजह से इंडिया और अर्मेनिया ने मिलकर treaty on friendship and cooperation को साइन किया 1995 में। ठीक है, तो आज के समय पर इन दोनों का कोऑपरेशन, इन दोनों का साथ अगर आप देखोगे तो स्पेशली अगर आप डिफेंस रिलेशन देखोगे तो ये सबसे मेजर पॉइंट है जिसकी वजह से ये दोनों कंट्रीज काफ़ी करीब हैं, क्योंकि अर्मेनिया को ज़्यादा सपोर्ट कहीं से मिल नहीं पा रहा है। अर्मेनिया का साथ देता है रशिया, लेकिन अभी जो रिसेंट वॉर हुआ था, रिसेंट युद्ध हुआ था, उसके अंदर में रशिया ने कोई ज़्यादा सपोर्ट अर्मेनिया को दिया नहीं। तो अर्मेनिया आज के समय पर दोस्तों रशिया के अगेंस्ट में चला जाता जा रहा है, जबकि इन्होंने अग्रीमेंट साइन कर रखा है कि यार रशिया इनकी हेल्प करेगा जब ये तकलीफ में होंगे, लेकिन रशिया अभी यूक्रेन के साथ वॉर में लगा पड़ा है, तो उसकी वजह से वो अर्मेनिया को सपोर्ट नहीं कर पाया। और दोस्तों यहाँ पर ये प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ती चली गई कि अर्मेनिया कहीं ना कहीं अब रशिया के ऊपर ये डिपेंडेंसी खत्म करना चाहता है। वो दूसरे कंट्रीज जिनसे हथियार ये परचेज कर सके, France, Russia, sorry France, India, USA, इनके साथ में रिलेशंस को एस्टेब्लिश कर रहा है। और अर्मेनिया ने ऑलरेडी दोस्तों अपनी यहाँ पर जो दिलचस्पी है वो भारत की अलग अलग मिलिट्री हार्डवेयर के अंदर दिखाई। 2020 के वॉर से पहले ही 2020 में अर्मेनिया ने 40 मिलियन डॉलर का जो आर्म्स डील है वो यहाँ पर साइन किया था भारत के साथ में। क्यों? हम लोगों से इसने परचेज किए थे 4 स्वाति रडार। ये जो रडार सिस्टम है ये वेपन्स के लोकेशन को डिटेक्ट करने का काम करता है, हथियारों को डिटेक्ट करने का काम करता है। अक्टूबर 2022 के अंदर, यानी पिछले साल की बात है, भारत ने एक और अग्रीमेंट अर्मेनिया के साथ में साइन किया है जिसके तहत हम मिसाइल्स और रॉकेट एम्यूनिशंस को एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
और हम लोगों ने यहाँ पर काफ़ी सारे मिसाइल एक्सपोर्ट भी किए हैं। और दोस्तों इसी वजह से पता है बीच में मैं आपको बताता हूँ, पिछले साल एक स्टेटमेंट भी आया था अजरबैजान का, जहाँ पर अजरबैजान ने मेंशन किया था कि देखो जो भारत की मिसाइल्स है वो कुछ नहीं कर पाएंगे। इस तरीके के यहाँ पर स्टेटमेंट थे, जो कि यहाँ पर अभी अजरबैजान जो कि अर्मेनिया के खिलाफ में खड़ा है। तो इन मिसाइल्स के अंदर में भी Pinaka multi barrel rocket launcher भी आपको देखने को मिलेगा। पिनाका की जब बात करते हैं तो दोस्तों ये है वो पिनाका मिसाइल, ठीक है। अभी पता है ये जो डील्स हुई हैं इनके बीच में कुछ वेपन्स हमने सप्लाई भी किए हैं, इसके बारे में ज़्यादा पब्लिकली अवेलेबल नहीं है डेटा, कुछ वेबसाइट्स पर यहाँ पर अवेलेबल है लेकिन ज़्यादा कोई डेटा बाहर नहीं आया है। इतनी नहीं, भारत यहाँ पर एक्सपोर्ट करेगा इसको man portable anti tank guided missile. तो इस तरीके की कई सारी मिसाइल्स जो है अर्मेनिया को आज के समय पर दी जा रही हैं। इससे ऑब्वियस ही बात है भारत को भी यहाँ पर फायदा है, अर्मेनिया को भी यहाँ पर एक सिक्योरिटी मिल पा रही है, क्योंकि इंडिया का जो ट्रेड है वो बढ़ पा रहा है, हम अपने ज़्यादा से ज़्यादा जो डिफेंस वेपन्स है उसको एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। देखो जियो पॉलिटिक्स के अंदर में हर कोई व्यक्ति अपने इंटरेस्ट के लिए काम कर रहा है। आज के समय पर आप देखोगे कोई देश अगर दूसरे देश को सपोर्ट कर रहा होगा तो वो कहीं ना कहीं उसमें उसका भी इंटरेस्ट होगा। ये हर जगह पर है यार, ये हमें यहाँ पे समझना होगा। जैसे मैं आपको एक मोटा मोटा एग्जाम्पल बताता हूँ कि यहाँ पर तो केवल मैंने आपको भारत को लेकर ये पूरा कॉन्टेक्स्ट समझाया, लेकिन थंबनेल में तो फ्रांस भी मेंशन कर रखा है ना कि भाई ये जो अर्मेनिया अजरबैजान है वो फ्रांस को भी फ्रांस के ऊपर भी भड़क रहा है, फ्रांस को भी कह रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि फ्रांस भी बहुत सारे वेपन सप्लाई करता है अर्मेनिया को। अब ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों फ्रांस रशिया के अगेंस्ट में खड़ा हुआ है और फ्रांस का मेन पर्पस यही है कि रशिया के खिलाफ में एक देश को खड़ा कर देना, ठीक है। और अर्मेनिया आज के समय पर रशिया के खिलाफ जा ही रहा है क्योंकि रशिया अर्मेनिया को सपोर्ट कर नहीं रहा है। तो यहाँ पर रशिया के अगेंस्ट में कंट्री खड़ी की जा रही है फ्रांस के माध्यम से, और इसी वजह से तो यूएसए भी अर्मेनिया को सपोर्ट कर रहा है, ये भी वेपन्स प्रोवाइड करवा रहे हैं ताकि रशिया के अगेंस्ट में खड़ा किया जाए एक और देश जो कि अर्मेनिया होगा। हर एक अपने पर्सपेक्टिव से खेल रहा है। दूसरी चीज अगर आप देखोगे दोस्तों तो इंडिया भी यहाँ पे अर्मेनिया को सपोर्ट करता है, उसके पीछे की भी हमारे जो हमारे लिए ना बहुत फायदेमंद चीज़ है। और मैं आपको बता दूं हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट भी अर्मेनिया देश, क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अर्मेनिया को सपोर्ट मिलता है टर्की का, सॉरी अजरबैजान, अजरबैजान को सपोर्ट मिलता है टर्की का, और अजरबैजान को सपोर्ट मिलता है पाकिस्तान का भी। तो पाकिस्तान, टर्की ये सब मिलकर अजरबैजान को सपोर्ट करते हैं। भारत के अगेंस्ट में कई सारे स्टेटमेंट दे चुके हैं वो, ठीक है। इंडिया के जो कश्मीर वाला रीजन है उसको लेकर यहाँ पर जो टर्की है वो हमेशा पाकिस्तान के फेवर में बात करता है, ठीक है। ये सब कंट्रीज यहाँ पर एक ही साथ की एक ही ग्रुप की हैं। तो इस वजह से यहाँ पर इंडिया को वापस से इनके अगेंस्ट होना बनता है और वो अर्मेनिया को आज के समय पर सपोर्ट कर रहा है इस पर्टिकुलर इशू के अंदर में। और सपोर्ट क्या कर रहा है, यहाँ पे जो ट्रेड है, जो व्यापार है डिफेंस रिलेशंस के, उसको यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ा रहा है वो। I hope आपको ये जो पर्टिकुलर क्लैरिटी है अर्मेनिया और अजरबैजान को लेकर वो मिल चुकी है। अगर आपको अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच के संबंध पढ़ने हैं, इनके जो रिलेशंस हैं वो आखिरकार किस तरीके से खराब हुए, कॉन्फ्लिक्ट कैसे क्रिएट हुआ, ये सब कुछ पढ़ना है तो एक और मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड कर रखा है यूट्यूब पर। आप Armenia Azerbaijan conflict by Deepak Yadav डालोगे आपको वीडियो मिलेगा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो बहुत पुराना है, जब सबसे पहली बार अभी रिसेंट टाइम में कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था इन दोनों देशों के बीच का, तब की बात कर रहा हूँ मैं।
ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। नाउ आज के The Hindu Newspaper में पेज नंबर थ्री पर, या फिर अगर आप सही से ओपन करोगे तो अपना पेज नंबर वन हो जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग है पेज नंबर वन और टू पर एडवर्टीजमेंट है, है ना। तो वैसे यहाँ पर अगर आप पेज नंबर वन और टू को काउंट करते हो तो पेज नंबर थ्री है, और अगर आप नॉर्मली स्टार्ट करते हो डायरेक्ट पढ़ना तो पेज नंबर वन है वो, क्योंकि काफ़ी लोग पूछ रहे थे सर पेज नंबर थ्री या पेज नंबर वन, ठीक है, तो वो मैंने आपका जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर कर दिया है। तो पेज नंबर थ्री पर एक पर्टिकुलर फोटो दिया गया है फ्रंट पेज पर ही। ये फोटो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पे पीछे एक झील नजर आ रही होगी और ये कुछ नाव खड़ी हैं। ये जो नाव है इनको शिकारा बोला जाता है। और ये जो झील पीछे आपको दिख रही है जमी पड़ी है, ये कहाँ का व्यू है, ये पॉइंट ऑफ व्यू पूरा ये आप देख पा रहे होंगे ये कहाँ का है। तो दोस्तों यहाँ पर ये डल झील का है और ये डल झील कहाँ पर है, श्रीनगर के अंदर में। ठीक है, ये अभी ठंड ज़्यादा हो रही है, इस चक्कर में पूरी झील जम चुकी है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर घूमने जाते हैं, काफ़ी सारे लोग गए भी होंगे घूमने। एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो कहोगे एग्जामिनेशन के लिए क्या पढ़ना है, तो थोड़ा सा मैं आपको डल झील के बारे में बताने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस UPSC ने लेक को लेकर पूछे हैं, चाहे वो लेक विक्टोरिया हो या फिर लेक टिटिकाका हो, ऐसे कई सारी लेक को लेकर सवाल पूछे गए हैं। ठीक है, तो डल लेक के बारे में बात करेंगे तो ये भी एक झील कहाँ पर है, श्रीनगर के अंदर में। श्रीनगर बेसिकली हमारे जम्मू एंड कश्मीर की समर कैपिटल कहलाती है। ठीक है, अगर आप लोग इस झील को देखोगे तो इसके आसपास पहाड़ी पहाड़ आपको नजर आएंगे। तो वो जो आसपास पहाड़ हैं दोस्तों वो हैं पीर पंजल माउंटेन्स, जिससे ये पूरी झील घिरी हुई है। और ये झील टूरिज्म का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, बहुत सारे लोग आते हैं, दुनिया भर से आते हैं यहाँ पे घूमने के लिए। और इस झील को हम किसी और कुछ और नाम से भी जानते हैं, जैसे कि jewel in the crown of Kashmir या फिर श्रीनगर ज्वेल। ध्यान रखना, डल झील के भी दूसरे नाम हैं। ये झील लगभग 26 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर में फैली हुई है। जम्मू एंड कश्मीर की दूसरी सबसे बड़ी झील की कैटेगरी में इसको रखा गया है। सर्दियों के समय पर यहाँ का जो टेम्परेचर है वो तापमान माइनस इलेवन डिग्री सेल्सियस पहुँच जाता है, यानी कि जो ये पूरी झील है वो जम जाती है, फ्रीज हो जाती है। और जो ये पूरी झील है दोस्तों, ये हमारे एक नेचुरल वेटलैंड का एक हिस्सा देखने को मिलता है। यहीं पर फ्लोटिंग गार्डन आपको देखने को मिलेगा, फ्लोटिंग मार्केट भी है, यानी बोट वगैरह जो शिकारा बोट आपको बताया था उसमें लोग सब्जी वगैरह लगा कर बैठते हैं, फ्रूट्स लगा कर बैठते हैं। ठीक है, उस पर ही मतलब फ्लोटिंग मार्केट आप कह सकते हो, वो फ्लोटिंग मार्केट काम करता है, आराम से लोग वहाँ पे ट्रेड वगैरह करते हैं, खरीदते हैं सामान। ठीक है, फ्लोटिंग गार्डन भी है जिसको राट के नाम से जानते हैं हम लोग। ठीक है, जिसमें बहुत सारे फ्लावर्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। प्लस ये जो पूरा वेटलैंड है, पूरी झील जो है, इसको दोस्तों चार अलग अलग बेसिन में बांट दिया गया है। और वो बांटा कैसे गया है, कॉजवे के माध्यम से। कॉजवे क्या होता है, इस तरीके का यहाँ पर आप रास्ता देखोगे, एग्जाम्पल के लिए बढ़िया फोटो है ये। ठीक है, अब ये पर्टिकुलर आप देख पाओगे एक वाटर बॉडी है, ये वाटर बॉडी के ऊपर से इस प्रकार से कॉजवे बनाया जो कि दो हिस्सों में बट गई अभी है। तो इस तरीके से यहाँ पर वेटलैंड है ये, इसमें भी एक कॉजवे आपको देखने को मिलेगा जिससे चार अलग अलग बेसिन्स में बटा हुआ है। एक बेसिन का नाम है गगरीबाल, दूसरे का है लोकत डाल, तीसरे का है बोट दाल और चौथे का है नागिन। ठीक है, तो नागिन जबकि यहाँ पर इसको एक इंडिपेंडेंट झील की तरह भी देखा जाता है, ऐसा बोला जा रहा है। फिलहाल यहाँ पर ये हमारे डल लेक के ही चार अलग अलग बेसिन्स आपको ये नजर आएंगे।
अब दोस्तों इसी डल झील के अंदर में छोटे छोटे आइलैंड्स भी हैं। जैसे यहाँ पर आप देख पाओगे तीन आइलैंड हैं, जिसमें से दो आइलैंड्स पर आप देखोगे तो इस प्रकार के चिनार ट्रीज देखने को मिलते हैं। ये आपको पेड़ दिख रहा होगा ऑरेंज सा, ठीक है, तो एक खूबसूरत सा पेड़ यहाँ पर आपको नजर आएगा। तो जो आइलैंड लोकेटेड है, एक तो लोकुट डल वाले रीजन में लोकेटेड है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इसी झील के चार अलग अलग बेसिन है, लोकुट डल, गगरीबाल, उसके बाद बोध दाल और साथ ही साथ में नागिन। तो सबसे पहले लोकुट डाल के अंदर मैंने दोस्तों एक आइलैंड देखने को मिलेगा जिसको रोफ लैंग के नाम से जानते हैं या सिल्वर आइलैंड के नाम से भी इसको जाना जाता है। यहाँ पर बहुत खूबसूरत चार चिनार ट्रीज आपको नजर आते हैं। सेकेंड जो यहाँ पर चिनार आइलैंड है जिसको हम लोग बोलते हैं सोन लैंग, सोन लैंग जिसको गोल्ड आइलैंड भी बोला जाता है, ये बोट दाल वाले रीजन पर स्थित है, ठीक है। फिर है यहाँ पर डल लेक जो कि बहुत पॉपुलर है फ्लोटिंग मार्केट के लिए, जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे लोग यहाँ पर अपना व्यापार वगैरह करते हैं, सब्जी फ्रूट्स वगैरह ये सब बेचे जाते हैं, ठीक है। शिकारास पे घूमकर जो टूरिस्ट हैं वो भी यहाँ पर इन तक पहुँच जाते हैं, ऐसा कह सकते हो, समझ गए। तो वैसे तो इस डल झील पर तीन आइलैंड है, तीन में से दो ऐसे आइलैंड हैं जिसमें जिसमें चिनार ट्रीज यहाँ पर देखने को मिलेंगे, और वो दो आइलैंड्स के बारे में सिल्वर आइलैंड और गोल्ड आइलैंड के नाम से जानते हैं। इनके बाकी कुछ और नाम भी हैं जैसे मैंने आपको दिखाया। बेसिक चीज़ है ये। अब क्या होता है, हम लोग ना इतना चीज़ें इग्नोर कर देते हैं और प्रीलिम्स में यहीं से क्वेश्चन बन जाता है। ये एक ऐसा पॉइंट है जो अक्सर दो दो महीने तीन तीन महीने छोड़ने के बाद में न्यूज़ में आ जाता है, इस वजह से यहाँ पर आपको कंप्लीट तरीके से पढ़ाया गया। नाउ आगे आते हैं दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको क्लास के जो ई नोट्स हैं वो सारे के सारे प्रोवाइड करवाए जाते हैं। यानी कि जैसे अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया, ये आर्टिकल खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके पीछे का बैकग्राउंड डेटा इंपॉर्टेंट है। ऐसे यहाँ पे बहुत सारे हमारे The Hindu Newspaper के आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे। आर्टिकल इतने खास इंपॉर्टेंट नहीं होते, इसके पीछे के जो नोट्स हैं, जो बैकग्राउंड डेटा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वो सारा डेटा दोस्तों यहाँ पे लिखने बैठोगे तो आपको लग जाएगा बहुत ज़्यादा समय, तो बाकी की पढ़ाई कब करोगे। तो यहीं पर आपको एक छोटा सा सपोर्ट मिल जाता है बहुत ही मिनिमम कॉस्ट के अंदर में, वो यह है कि सारा का सारा बैकग्राउंड डेटा का दोस्तों आपको एक प्रिंटेबल फॉर्म का पीडीएफ क्रिएट करके इस ग्रुप में प्रोवाइड करवाया जाता है। वो पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, तो दोनों मीडियम के एस्पिरेंट्स को एक काफ़ी बड़ा सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर पीडीएफ है ये सब ग्रुप में स्टोर रहता है, डेट वाइज पड़ा हुआ है, तो आपका सारा कंटेंट सिक्योर है। ऐसा नहीं है कि आपने सारा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए आपने स्टोरेज भर दिया है पूरा, अब फिर उसके बाद आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कुछ भी हो सकता है उसके साथ में, तो वो सारा जो आपने कंटेंट इकट्ठा किया वो इधर उधर हो सकता है, तो वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सारा करंट अफेयर का कंटेंट इसी ग्रुप में सिक्योर है। और ऐसा नहीं है कि आज आप ज्वाइन करोगे इस ग्रुप को तो आज से मिलना शुरू होगा, ऐसा नहीं है। आज अगर आप ज्वाइन करोगे तो आपको पिछला कंटेंट मिलेगा, जून से लेकर सारे पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे। तो आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर करो, करंट अफेयर पढ़ना चाहते हो तो आपके पास में यहाँ पर भी एक बढ़िया मौका मिल जाता है, ठीक है। और बाकी दोस्तों इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप चार सौ निन्यानवे में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो।
इतना बड़ा सपोर्ट। ये अमाउंट आप इधर उधर खर्च कर देते होंगे, लेकिन गारंटी आप जब आप ज्वाइन करोगे कुछ दिन बाद लगेगा आपको कि यार मेरा जो अमाउंट है वो रिकवर हो चुका है मेरा, लेकिन आप उसके बावजूद भी बेनिफिट्स अवेल कर रहे होंगे। अब इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना कि मैं इंटरेस्टेड हूँ या मुझे ग्रुप ज्वाइन करना है, तो इस प्रकार कोई मैसेज कर देना। वहाँ पे आपको पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर लेना कि एग्जैक्टली मुझे क्या फ़ायदे होंगे, अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस करना ही है। 5000 लाइक्स का टारगेट होता है और आजकल आप लोग इसको बिना कहीं पहुंचा देते हो, तो प्लीज़ आज भी आपने पहुंचाना है, ठीक है, इन फाइव के लाइक्स को। चलिए आगे आते हैं। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी लोग बोलते हैं सर वीडियो थोड़ा सा डिले हो रहा है। हाँ यार पता है पैटर्न जो है थोड़ा सा अलग हुआ है, आपको पता है यार वीडियो डिले हो रहा है, मुझे पता है। मैं कोशिश कर रहा हूँ चीज़ों को थोड़ा सा जल्दी जल्दी करने की, बट वो चीज़ें हैबिचुअल नहीं है मेरे, तो इस चक्कर में थोड़ा सा डिले हो जा रहा है। खैर मेरा मेन पर्पज़ यही है कि मैं आपको एक बेहतरीन कंटेंट दे सकूँ जिसमें कोई भी कमी ना हो। आपको इसी वजह से यहाँ पे क्वेश्चंस भी ऐड करके दिए गए हैं, कुछ अलग से छोटे शॉर्ट न्यूज़ भी ऐड की गई हैं जिसमें जो कि प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट होती है हम छोड़ देते हैं। The Hindu भी कवर हो रहा है, एडिटोरियल भी कवर हो रहा है, मेंस क्वेश्चन भी मिल रहा है। तो हर एक चीज़ दोस्तों यहाँ पे हम लोग फोकस करके चल रहे हैं। ये वीडियो आप कंज्यूम कर रहे हो तो आप इनफ कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो डेली बेसिस पे Current Affairs के लिए। और ऐसा होता है कि लोग केवल प्रीलिम्स के लिए तैयारी कर रहे होते हैं या फिर केवल मेंस के लिए तैयारी कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं है। ये वीडियो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों के एस्पेक्ट से हर एक आर्टिकल को डिस्कस किया जाता है, समझ गए। तो कंटेंट में थोड़ा, क्वालिटी में थोड़ा सा समय लग जाता है, लेकिन वो चीज़ दोस्तों आपको बहुत हेल्प कर सकेगी। अब सीधा मैं भी यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, देखो अगर मुझे जल्दी अपलोड करना होगा तो मैं न्यूज़पेपर उठाया, फोटो पेस्ट किए, अब ये फोटो मैं पढ़कर रीड करके जा सकता हूँ, ठीक है। कोई मतलब बनता है उसका? नहीं बनता है, क्योंकि आप न्यूज़पेपर तो आप भी पढ़ सकते हो, बात खत्म है। इसके पीछे का जो बैकग्राउंड डेटा है ये आप देख पाओगे, ई सिगरेट्स क्या होती है, इसके हार्मफुल इंफैक्ट्स क्या है, सरकार ने क्या क्या किया है, वो सारी चीज़ें जरूरी हैं। मेंस में अगर क्वेश्चन बनेगा तो यहाँ से बनेगा। I hope आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर मैनेज कर लिया करो यार टाइम का, टाइम हम लोग मैनेज कर सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, आप मॉर्निंग में अगर थोड़ा सा खाली जा रहे हो तो मॉर्निंग में अपना कोई सब्जेक्ट पढ़ लो, आपका टाइम वहाँ पे कवर हो जाएगा, है ना। चलिए आगे आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात यह है कि अच्छा एक चीज़ और, यूट्यूब से भी मेरी बात हुई थी कि यहाँ पे मतलब ये कॉपीराइट स्ट्राइक का इशू आ गया, मुझे पैटर्न चेंज करना पड़ा है, तो उन्होंने भी यहाँ पर इन चीज़ों को एनालाइज किया, इन वीडियोज़ को एनालाइज किया पिछले तीन दिनों के, और उन्होंने ये बोला पिछले तीन दिन के वीडियोस पे आपका रिस्पॉन्स अच्छा है, जबकि उससे पहले वाले वीडियोस पे रिस्पॉन्स थोड़ा सा कम रहा है। रीज़न यह है कि यूट्यूब पर प्रेजेंटेशन मैटर करता है। जो हमारे पहले वीडियोस थे दोस्तों वहाँ पे प्रेजेंटेशन बेकार था, प्रेजेंटेशन सही नहीं था, आर्टिकल के नीचे इन्फॉर्मेशन आती थी, तो वहाँ पे वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें मैटर नहीं कर रही थी।
यहाँ पे प्रेजेंटेशन मैटर करता है, लोग यहाँ पर मतलब जो वॉच टाइम वगैरह है वो सब कुछ यहाँ पर इंक्रीज़ हुआ है, लोग यहाँ पर चीज़ों को समझ रहे हैं। मेरे पास पर्सनली भी मैसेज आ रहे हैं बहुत सारे कि सर यहाँ पर इस वाले वीडियो में हमें कंटेंट क्लियरली दिखाई पड़ता है इस तरीके से सारा स्क्रीन पर। वहाँ पे आप स्क्रीन पर नीचे स्क्रॉल करते हो, वीडियो का साइज़ भी गलत था, वहाँ पे वीडियो का साइज़ ऊपर नीचे हो रहा था। ये वीडियो का साइज़ यूट्यूब के जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस है उसके हिसाब से फिट है। तो ऐसी कई सारी बातें यहाँ पे उन्होंने मुझे बताई थी। तो मैंने सोचा यार कि मतलब अगर ऐसी प्रॉब्लम आई भी हमारे सामने जो कि यहाँ पे आर्टिकल को लेकर थी, अखबार को लेकर थी, मुझे लग रहा है कि यार सही थी प्रॉब्लम फिर तो, ठीक है। प्रॉब्लम्स की वजह से यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सही हो पाई हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल देखो यार, काफ़ी गुस्सा मत होना कि यार मतलब ज़्यादा बोल दिया मैंने वीडियो के अंदर। वैसे मैं वीडियो में बोलता नहीं हूँ ज़्यादा, बट मैंने यहाँ पे आपको थोड़ा सा सब बताया है कि एग्जैक्टली मतलब क्या क्या हुआ है, यूट्यूब से जो पूछा था वो यहाँ पर आपको क्या क्या देखने को मिला है, ठीक है। अब यहाँ पे बात की जा रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टेटमेंट दिया है, बोला है कि हमें बहुत ही ज़्यादा अर्जेंटली ज़रूरत है ई सिगरेट्स को कंट्रोल करने की, क्योंकि ये जो ई सिगरेट है जिसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट के नाम से भी जानते हैं, ये हमारे नौजवान लोगों को अपनी चपेट में लेता चले जा रहा है। पता है कई बार यहाँ पे लोग रिकमेंडेशन क्या देते हैं, कई बार मतलब ऐसे लोग होते हैं जो कि सिगरेट की लत में डूबे होते हैं, उनको सिगरेट पीनी है और वो यहाँ पर छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो उनको कई बार सोल्यूशन दिया जाता है कि भैया आप एक तरीके से छोड़ सकते हो, आप सिगरेट की जगह ई सिगरेट, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का यूज़ करो तो आप यहाँ पर धीरे धीरे आदत छोड़ दोगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है दोस्तों, ई सिगरेट का यूज़ करके जो एडिक्शन है वो लत और ज़्यादा मजबूत हो जाती है, ऐसा ये रिपोर्ट्स डायरेक्टली बताती हैं। समझ गए? तो यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ बोलता है कि जो ई सिगरेट है एज अ कंज्यूमर प्रोडक्ट, ये कभी भी यहाँ पर कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता तंबाकू को रोकने का। इसको ध्यान रखना, याद रखना, इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैला दो। कई सारे लोग तंबाकू या सिगरेट को छोड़ने के लिए ई सिगरेट्स अपना लेते हैं, कभी नहीं हो सकता ऐसा। खुद डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर मेंशन किया है। इसलिए हमें ज़रूरत है कि सारे देश साथ में मिलकर आएँ और इन, इन ई सिगरेट्स के ऊपर हम रोक लगाएं, बैन लगाएं, क्योंकि आज के समय पर दोस्तों एक फैशन की तरह, एक ट्रेंड की तरह लोग इसको ले रहे हैं, वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं, और हो क्या रहा है, छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर इन ई सिगरेट्स को कंज्यूम कर रहे हैं और थोड़े समय तक कंज्यूम करते करते इन ई सिगरेट्स के अंदर में जो निकोटिन प्रेजेंट है वो निकोटिन उनके ब्रेन को अफेक्ट करता है और फिर उसके बाद में उसकी वजह से उस बच्चे को एडिक्शन होना स्टार्ट हो जाता है और फिर वो धीरे धीरे ई सिगरेट से बिल्कुल रियल सिगरेट्स के ऊपर में कह सकते हो शिफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो ई सिगरेट लाई गई थी सिगरेट छुड़वाने के लिए, ये गलत कॉन्सेप्ट है। ई सिगरेट जबकि सिगरेट को बढ़ावा दे रहा है, ये डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पे अपनी साइट से मेंशन किया है। स्पेशली जो यंग बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी खतरनाक है। डब्ल्यू एच ओ ने बोला जो सिगरेट्स हैं वो ओपनली ई सिगरेट्स हैं, स्पेशली ओपन मार्केट में अलाउ की जा रही हैं, यंग बच्चे यहाँ पर इसको परचेज कर रहे हैं। प्लस यहाँ पे चौंतीस कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने ई सिगरेट को बैन किया है, अठासी कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर कोई भी ऐसा कोई बैन वगैरह है नहीं, प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है। कहोगे भारत में क्या स्थिति है, तो इंडिया ने भी बैन कर रखा है। इंडिया में एक लॉ है, 2019 का एक कानून है जिसका फुल फॉर्म है prohibition of electronic cigarette act 2019। इस एक्ट के तहत दोस्तों भारत में जो ये ई सिगरेट्स होती हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट होती हैं, इनको बनाना, बेचना, स्टोर करना, ये सब कुछ वायलेशन माना जाता है इस पर्टिकुलर एक्ट का।
प्लस दुनिया भर की जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने ये देखा है कि ई सिगरेट्स के अंदर में निकोटीन का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है और उसकी वजह से एडिक्शन होता है। निकोटीन है ही ऐसी चीज़ जो कि यहाँ पर एक व्यक्ति को अपनी तरफ खींचती रहे, उसको लत लगा दे। कई बार आप देख पाते होंगे लोगों को चाय की काफ़ी ज़्यादा लत होती है, ठीक है। टी चाय की लत क्यों होती है कि भाई चाय के बिना रहा नहीं जा रहा है, है ना, क्रेविंग्स होती हैं चाय की। उसके पीछे का रीज़न है कि चाय के अंदर भी बहुत कम मात्रा में, बहुत थोड़ी मात्रा में निकोटीन प्रेजेंट होता है, लेकिन इसमें इन सिगरेट्स वगैरह में देखोगे तो निकोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में है, जो कि एक व्यक्ति को अडिक्ट बना देता है। और अडिक्ट बनाने से ज़्यादा खतरनाक यह है कि इस निकोटीन की वजह से कैंसर होने के चांसेस हैं, हार्ट डिजीज़, लंग डिसऑर्डर्स होने के चांसेस हैं। और कई बार यहाँ पर देखा जाता है कि कई सारे कंट्रीज़ में जो प्रेग्नेंट महिला हैं वो भी यहाँ पर इस इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का यूज़ कर रही हैं, वो कहीं ना कहीं जो उनके वॉम्ब के अंदर में बन रहा एक बेबी है, फोर्टस जो है बेसिकली, वो यहाँ पर बेकार हो सकता है, ठीक है। तो इसको यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो पर्टिकुलर मुद्दा है ग्लोबल लेवल पर उठाने की ज़रूरत है, जिसको आज हम हल्के में ले रहे हैं। ये बात यहाँ पे इस आर्टिकल में समझाई गई। तो पेज नंबर 18 पर इसको हेल्थ के पर्सपेक्टिव से आप इसको लिंक कर सकते हो। अब आते हैं मेन मुद्दे के ऊपर, क्योंकि आर्टिकल इंपॉर्टेंट है लेकिन इतना नहीं, एग्जाम में क्या आएगा, क्या लिखना है, वो ये है। तो दोस्तों जब ई सिगरेट्स की बात करते हैं तो ई सिगरेट कभी भी एक स्मोकर की मदद नहीं करता सिगरेट छुड़वाने में, खुद यहाँ पर स्टडीज बता चुकी हैं। ई सिगरेट्स को हम लोग ई सिग, वेप्स या ई हुक्का या vape pen, electronic nicotine delivery system के नाम से भी जानते हैं। इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देता है। इसमें आप लिक्विड भरा हुआ देख पा रहे होंगे, जो लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, यही लिक्विड यहाँ पर इसके अंदर निकोटीन वगैरह प्रेजेंट होता है। बहुत सारा जो इसमें स्मोक है वो निकलता है। कुछ ई सिगरेट जो है दोस्तों वो रेगुलर सिगरेट्स की तरह दिखाई देती हैं, सिगार पाइप्स की तरह यहाँ पर दिखाई जाती हैं। कुछ यहाँ पे यूएसबी फ्लैश ड्राइवर की तरह दिखाई देती है, जैसे ये यूएसबी वगैरह की दिखाई दे रही है ना, पेन की तरह दिखाई दे रही है। जो ये ई सिगरेट्स है दोस्तों, इसको जब यूज़ करते हैं तो उसके प्रोसेस को बोला जाता है वेपिंग, क्योंकि इंसान वो वेपिंग कर रहा है, समझ गए। अब ये काम कैसे करती हैं, तो इसके अंदर एक बैटरी वगैरह होती है, उस बैटरी को चार्ज किया जाता है, उसी बैटरी की वजह से लिक्विड हीट होता है और उस लिक्विड में निकोटीन प्रेजेंट होता है। फिर जिसको यहाँ पे ये लोग, जो भी व्यक्ति इसको कंज्यूम करता है उसको कंज्यूम कर कर इसमें से धुआं वगैरह निकलता है, ठीक है। तो ई सिगरेट में निकोटीन होता है, निकोटीन हाईली एडिक्टिव है, बार बार बोला जा रहा है, बहुत खतरनाक, बहुत डेंजरस चीज़ है, स्पेशली प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, ठीक है। और इन ई सिगरेट्स की कॉस्ट बहुत महंगी होती है, तीन हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक की यहाँ पर कॉस्ट है इंडिया में। इनकी फिर रिफिल कॉस्ट भी होती है, यानी कि जो इनका लिक्विड खत्म हो जाता है उसको वापस से रिफिल करना होता है। उस रिफिल का मतलब जो लिक्विड होता है उसके अलग अलग फ्लेवर्स होते हैं, ठीक है, वो उस फ्लेवर के हिसाब से डिपेंड करता है उसका रेट। अब इन ई सिगरेट्स के हार्मफुल इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं, क्या खतरनाक यहाँ पर ये चीज़ क्रिएट कर सकता है। ये हमारे यूथ के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है, एडल्ट्स के लिए भी सेफ नहीं है, प्रेग्नेंट वुमेन के लिए भी सेफ नहीं है, क्योंकि इसका मतलब आप सीधा सीधा तंबाकू यूज़ कर रहे हो, सीधा सीधा ये मतलब है।
साल 2016 में यूएस सर्जियन जनरल ने यहाँ पे ये बताया कि जो ई सिगरेट्स है, जो एडल्ट्स में और आज के समय पर यूथ यूज़ कर रहे हैं, उनके दिमाग में बहुत बड़े चेंजेस हो रहे हैं। उनका दिमाग इन ई सिगरेट्स के प्रति एडिक्ट हो रहा है, निकोटीन के प्रति एडिक्ट होता चले जा रहा है। 2018 की एक स्टडी की गई थी, उसमें यह बोला गया था जो ई सिगरेट्स है अगर कोई इसका डेली यूज़ करता है तो 79% चांसेस बढ़ जाते हैं कि उसको हार्ट अटैक हो सकता है। इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इवन इतना ही नहीं, जो भारत का Indian Council of Medical Research है दोस्तों, इनके अकॉर्डिंग बात करेंगे तो इसके अंदर जो बैटरी यूज़ की जाती है उस बैटरी की वजह से क्या होता है, ये जो यहाँ पे लिक्विड वगैरह है वो सब गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है। इसके अंदर जो निकोटीन प्रेजेंट है, है ना, निकोटीन भी यहाँ पर किसी सिगरेट में ज़्यादा होता है, किसी में कम होता है, किसी में बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ये जो टॉक्सिक केमिकल्स और मेटल्स यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं दोस्तों, ये भी हमारे हार्ट के लिए, लंग्स के लिए, ब्रेन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक माने जाते हैं। इतना ही नहीं, कभी-कभी यहाँ पर जो ई सिगरेट की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है डिफेक्टिव तरीके से हो जाती है। इसमें जो बैटरी का यूज़ किया गया है वो बैटरी सही से लग नहीं पाती है, ऐसा हो जाता है मैन्युफैक्चरिंग के समय पर। तो बैटरी सही से ना लगने की वजह से दोस्तों उसमें आग लगने के चांसेस हैं, विस्फोट होने के चांसेस हैं, और उस विस्फोट होने की वजह से किसी भी इंसान को इंजरीज हो सकती है। और ऐसा हुआ भी है पहले, हमने लास्ट ईयर शायद नवंबर दिसंबर के समय पर रिपोर्ट्स डिस्कस की थी कितने लोगों की जान गई हैं ई सिगरेट्स को, ई सिगरेट्स के विस्फोट होने की वजह से। अब दोस्तों यहीं पर बात आता है ई सिगरेट एरोजोल की। ठीक है, ई सिगरेट एरोजोल क्या है? ये वही चीज़ है जिसको यूजर्स क्या करते हैं, इस डिवाइस से ब्रीथ करते हैं, अपने अंदर खींचते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर बाहर निकालते हैं, ब्रीथ और एक्सहेल करते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल सब्सटेंस आपको देखने को मिलेगा। इसमें निकोटीन जैसी चीज़ें, अल्ट्रा फाइन पार्टिकल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्लेवरिंग के लिए जैसे डाइसेटाइल वगैरह यूज़ किया जाता है, ये भी केमिकल है जैसे लंग डिजीज़ हो सकती है। वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो गए, कैंसर कॉजिंग केमिकल्स हो गए, हैवी मेटल जैसे निकल, टिन, लेड वगैरह चीज़ें हो गई, ये सब कुछ यहाँ पे प्रेजेंट होता है और इन सब का इंपैक्ट सीधा ब्रेन के ऊपर पड़ता है। अब इतनी देर से हम निकोटीन निकोटीन कर तो रहे हैं, क्या है ये निकोटीन? निकोटीन दोस्तों एक हाईली एडिक्टिव केमिकल कंपाउंड है जो कि एक तंबाकू के पौधे के अंदर में प्रेजेंट होता है। जितने भी तंबाकू वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, चाहे वो सिगरेट हो या तंबाकू हो रियल, सभी के अंदर में ये सिगरेट, सभी के अंदर में ये जो निकोटीन है वो प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो दोस्तों निकोटीन अगर आप देखोगे तो ये एक इंसान के दिमाग का काम करना रोक सकता है। उस व्यक्ति को अपने प्रति अट्रैक्ट करने के बाद में उसके अंदर बार बार क्रेविंग्स को लाने की यहाँ पर क्या कर सकता है, अपने अंदर पोटेंशियल रखता है। ठीक है, बाकी इंडिया के अंदर में ई सिगरेट्स के ऊपर में प्रॉपरली बैन है अगर आप यहाँ पर देखोगे तो, क्योंकि इंडिया के अंदर में भारत सरकार ने कई सारे स्टेप्स उठाए हैं। जैसे पहला यहाँ पर कदम है prohibition of electronic cigarettes bill 2019। 2019 का यहाँ पर यह बिल है जिसके तहत यहाँ पर मांग यह है, मतलब यही बाद में एक्ट बना जिसके अंदर यह कहा गया है कि जो ई सिगरेट्स है इसका export, transportation, sale, distribution, advertisement, हर चीज़ के ऊपर में रोक है।
आप कहीं पर भी किसी तरीके से इसको नहीं दिखाओगे, इस डिवाइस को, ना ही टेलीविजन में, ना ही हर जगह पर, किसी भी जगह पर नहीं दिखाया जाएगा, इसका प्रमोशन नहीं होना चाहिए। फिर दूसरा कदम सरकार ने उठाया सिगरेट्स एक्ट 1975। अगेन तंबाकू को कंट्रोल करने का जो प्रॉपर लॉ है इंडिया के अंदर में, ये भी बहुत पुराना है, 1975 का है, जिसके तहत यहाँ पे बोला गया था कि सिगरेट वाले जितने प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर हेल्थ वार्निंग्स लिखी जाएंगी बार बार कि भाई इसको कंज्यूम करने से कैंसर हो सकता है, और हेल्थ वार्निंग्स तो आज भी लिखी जाती हैं, आपको पता ही है, ठीक है। और उसी को हेल्थ वार्निंग को और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए हमने कोटपा एक्ट को लेकर आए। कोटपा एक्ट ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, कई एग्जामिनेशन में पूछा गया है इसके बारे में। तो कोटपा एक्ट की फुल फॉर्म क्या है? Cigarettes and other tobacco products prohibition of advertisement regulation of trade commerce production supply distribution act, COTPA act 2003 का एक्ट है। तो एक बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड एक्ट आपको देखने को मिलेगा, जिसके तहत यहाँ पर मेन मकसद है कि जो तंबाकू वाले एडवर्टाइजिंग जितने प्रमोशंस हैं इन सब के ऊपर में रोक लगाई जाए। फिर उसके बाद में अगर इसके बावजूद भी किसी की लत नहीं छूट रही है तो यहाँ पे तंबाकू क्विट लाइन सर्विस स्टार्ट की है गवर्नमेंट ने। यहाँ पे एक नंबर दिया गया है जिसको स्टार्ट किया गया था 2016 में, अभी धीरे धीरे एक्सपांड हो चुका है, 6-7 भाषाओं में यहाँ पे सपोर्ट मिलता है इस क्विट लाइन सर्विसेज के माध्यम से, ठीक है। ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम क्यों है, ज़रा ये भी डिस्कस कर लेते हैं। ये आखिरी पॉइंट है, इसको आप रेफरेंस के तौर पर लिख सकते हो, अपने मेंस आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हो। तो इंडिया में तंबाकू का कंजम्पशन किस लेवल पर है दोस्तों? भारत के अंदर लगभग 1.3 मिलियन जो डेथ है, 13 लाख जो मृत्यु हो रही है हर साल, वो इसी की वजह से हो रही है, तंबाकू के कंजम्पशन की वजह से। 13 लाख मृत्यु होना, ये नंबर बहुत बड़ा है अपने आप में, ठीक है। फिर उसके बाद में मतलब हर रोज़ तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार लोगों की जान जा रही है तंबाकू के कंजम्पशन की वजह से, नंबर चौंकाने वाला है। और इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बहुत सारी यहाँ पर मतलब कि बीमारियाँ हो रही हैं इन्हीं तंबाकू के कंजम्पशन की वजह से, लोगों की जान जा रही है, और लोगों की जान जा रही है तो उसका असर सीधा भारत के इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर पड़ रहा है। क्यों? वो लोग यहाँ पर हमारे देश के प्रति कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते थे बट नहीं है वो। तो इससे जो इकोनॉमिक बर्डन है दोस्तों, बीमारियों का इकोनॉमिक बर्डन बहुत ज़्यादा पड़ता है। और इंडिया ने कहीं ना कहीं इसी तंबाकू की वजह से होने वाली मृत्यु में 1.77 लाख करोड़ रुपए का घाटा फेस किया। ये इतना अमाउंट है जो कि हमारी जीडीपी का 1% हो सकता है। ये लॉस यहाँ पे हमारे देश को देखने को मिलेगा। तो यह है तंबाकू कंजम्पशन को लेकर स्थिति भारत के अंदर। समझ गए? अच्छी तरीके से क्लियर हो गया, हर एक पॉइंट क्लियर हो गया। तो आपके हर एक एस्पेक्ट यहाँ पे टच हो गए, है ना। प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन बनेगा, रेडी हो। मेंस में बनेगा, भाई भरकर लिख सकते हो, खुले पूरा तरीके से आपको पॉइंट ऑफ व्यू मिल चुका है। इंटरव्यू में कुछ पूछा जाएगा, आप रेडी हो वहां पे डिबेट करने के लिए। चलिए आगे आते हैं। Next article again page number 18 पर ही प्रेजेंट है, जीएस पेपर नंबर 3 इकोनॉमी से लिंक कर सकते हो। तो एक्टिविस्ट हैं एक अली अबू अवध और दूसरे व्यक्ति हैं पियानिस्ट, इनका नाम है डैनियल बेरेनबोइम। तो ये दोनों पर्सन चर्चा में इसलिए हैं क्योंकि अभी इनको इंदिरा गांधी पीस प्राइज दिया गया है, इस वजह से चर्चा में है। स्पेशली पूरे प्राइज का नाम है Indira Gandhi prize for peace disarmament development. तो 2023 का यह अवार्ड दोस्तों इनके नाम में गया है।
ये जो आपको अली अबू अवध देखने को मिलेंगे, ये पर्सन पैलेस्टीनियन है, पैलेस्टीन से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों ने मिलकर मेन फोकस रखा है कि भैया इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में ये जो जंग है, कैसे हम बिना हिंसा करे एक सोल्यूशन लेकर आ सकते हैं, उसके ऊपर एक स्पेशल फोकस इनके थ्रू किया गया है। बाकी अगर आप देख पाओगे जो ये बेरेनबोइम है, दूसरे वाले पर्सन है, ये यहाँ पर अर्जेंटाइन अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं, ठीक है। एक पियानिस्ट हैं प्लस कंडक्टर हैं, इन्होंने भी यहाँ पर लंबे लंबे जो ऑर्केस्ट्राज होते हैं दुनिया में उसको लीड करा है, ठीक है। कई बार इनके जो म्यूजिक हैं उनका यूज़ किया गया है वेस्ट एशिया के अंदर में एक दूसरे के अंदर में एकता जगाने के लिए। तो ये दोनों, इनकी जो फ्रेंडशिप है, इनका जो पार्टनरशिप है, ये आज के समय पर कहीं ना कहीं फोकस कर रहे हैं कि इसराइल और पैलेस्टीन के अंदर में जो ये पूरा विवाद है, ये पूरा युद्ध चल रहा है, यहाँ पर बिना हिंसा किए, बिना किसी की जान दिए, बिना किसी की जान यहाँ पर गवाए, आप कह सकते हो इनके बीच में रिलेशंस को मेंटेन कर पाना, एक सोल्यूशन लेकर आना, उसको लेकर यहाँ पर ये काम कर रहे हैं। तो इसी की वजह से दोस्तों यहाँ पर इनको इंदिरा गांधी पीस प्राइज़ दिया गया है, क्योंकि ये जो प्राइज़ है इसका नाम आप देख पा रहे होंगे, ये शांति के लिए दिया जाता है। जो भी व्यक्ति देश में या दुनिया में कहीं ना कहीं शांति को क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है उनको यह प्राइज़ दिया जाता है। समझ गए? अभी मैं आपको ये आर्टिकल बता चुका। अब आर्टिकल में अगर आप वनडे एग्जामिनेशन में कुछ पूछा गया तो इनके नाम पूछे जा सकते हैं, इनके नाम आप लिख सकते हो। लेकिन अगर प्रीलिम्स में अगर आप UPSC के तरीके से देखोगे तो यहाँ पे नाम तो बहुत कम ही पूछे जाते हैं। स्पेशली आपसे पूछ लिया जा सकेगा कि इंदिरा गांधी पीस प्राइज के बारे में बताओ, या प्रीलिम्स में आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा इस पीस प्राइज के बारे में, कुछ उटपटांग से सवाल, तो आप उसको कैसे हैंडल करोगे, ये आपके पास में इन्फॉर्मेशन है, इसको पढ़कर, ठीक है। तो इस प्राइस का नाम है Indira Gandhi prize for peace disarmament and development. इसको शुरुआत की गई थी जो इंदिरा गांधी जी हैं इनकी याद में, ठीक है, जो हमारी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हैं, तो इनके नेम के ऊपर यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई 1986 में। तो ये प्राइस जिसको भी दिया जाता है 25 लाख रुपया प्लस एक अवार्ड साथ में दिया जाता है, ठीक है। ये जो अवार्ड है ऐसा नहीं केवल इंसान को दिया जाएगा, हो सकता है कोई संगठन, कोई ऑर्गेनाइजेशन बढ़िया काम कर रहा हो, एनजीओ वगैरह हो बढ़िया काम कर रहा हो, तो उसको भी अवार्ड दिया जा सकता है। तो कोई इंडिविजुअल है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, किसी को भी अवार्ड दिया जा सकता है। बस मेन मकसद यह है कि उन व्यक्तियों का या उस ऑर्गेनाइजेशन का एक मेन कंट्रीब्यूशन होना चाहिए पीस और डेवलपमेंट पर, उन्होंने कुछ काम किया हो दुनिया भर में शांति लाने के लिए या डेवलपमेंट को लेकर। अगर आप लोग इतिहास देखोगे तो ये जो अवार्ड है किस किस को दिया गया है, क्योंकि इस अवार्ड की शुरुआत होती है 1986 में, तो 1987 के अंदर मिखाइल गोर्बाचेव, ये आप देख पाओगे यहाँ पर, जिनकी रिसेंटली डेथ हुई है, सोवियत यूनियन के फॉर्मर लीडर थे, इनको ये अवार्ड दिया गया। यूनिसेफ को 1989 में, जिमी कार्टर जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट थे यूएस के, 1997 में इनको ये अवार्ड दिया गया। 2003 में कोफी अनन, ठीक है, 2013 में एंजेला मार्केल जो कि जर्मनी की चांसलर, उसके अलावा इसरो को 2014 में दिया गया, 2017 में मनमोहन सिंह जी को, 2019 में सर डेविड एटनबरो को, 2021 में प्रथम एनजीओ को, फिर बीच में शायद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को भी दिया गया लास्ट ईयर, फिर अभी 2023 का अवार्ड दोस्तों यहाँ पर दिया गया इन दोनों व्यक्तियों को जिनके बारे में भी हमने पढ़ा, ठीक है। तो ये कुछ रिसिपेंट्स हैं इस अवार्ड के, वो थोड़ा बहुत ध्यान में रख सकते हो।
नाउ आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब यहाँ से आर्टिकल थोड़े सा और इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे आपसे लास्ट में क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, याद रखना है आपको। आपका लास्ट में टेस्ट भी लिया जाएगा कि आपने कितने अच्छे से सारे के सारे क्वेश्चन को या सारे के सारे आर्टिकल्स को सुना है, कितने कंसंट्रेशन से सुना है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल दोस्तों, यहाँ पे बात की जा रही है रेडियो कार्बन डेटिंग के बारे में। इंपॉर्टेंट, चलो पहले बात करते हैं आखिरकार खबर क्या है, क्यों हम ये डिस्कस कर रहे हैं। तो जो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने हाल ही में रेडियो कार्बन डेटिंग का यूज़ किया है एक बहुत ही बड़े वुडन फ्रेम स्ट्रक्चर को एनालाइज करने के लिए, क्योंकि एक बहुत पुराना स्ट्रक्चर मिला है जिसको एनालाइज किया जा रहा है कितना साल पुराना है। तो जब भी यहाँ पे कोई लिविंग थिंग, ऐसी कोई चीज़ है दोस्तों कि एक समय पर जीवित थी, है ना, कोई हमारे पास में उसके अवशेष मिले हैं, कुछ भी यहाँ पर चीज़ें मिली, हमें उसकी एज पता लगानी है भाई वो कितना पुराना था, तो उसके लिए कार्बन डेटिंग की जाती है। ठीक है, अब ये रेडियो कार्बन डेटिंग होती क्या है ज़रा इसको समझ लेते हैं, कैसे की जाती है वो मैं आपको प्रोसेस भी बताऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये। तो रेडियो कार्बन डेटिंग या कार्बन 14 डेटिंग कैसा है इसको हम लोग कार्बन 14 डेटिंग बोलते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ के अंदर में कार्बन 14 को एनालाइज किया जाता है वो कितने मात्रा में प्रेजेंट है, मतलब क्या समझाऊंगा, डोंट वरी। तो रेडियो कार्बन डेटिंग दोस्तों एक प्रकार का साइंटिफिक मेथड है जिसका हम यूज करते हैं किसी भी ऑर्गेनिक मटेरियल का एज को पता लगाने के लिए। कोई ऐसा सामान जो आज के समय पर हमें मिला है, कोई छोटा सा टुकड़ा मिला है, है ना, वो उसका पता लगाने के लिए वो कितना पुराना है। लेकिन लगभग कह सकते हो कि अगर साठ हज़ार साल तक वो सामान पुराना है तब तक का यहाँ पे एक अनुमान लगाया जा सकता है। अगर साठ हज़ार साल से पुराना है तो दोस्तों उसके लिए रेडियो कार्बन डेटिंग काम नहीं कर पाएगी, क्योंकि उसके अंदर कार्बन फोर्टीन कम मात्रा में प्रेजेंट होगा, ठीक है, या प्रेजेंट ही नहीं होगा। तो कोई सामान है जो कि पचास हज़ार या साठ हज़ार साल पुराना है तो इतने साल तक पुराना पता लग सकता है कि यहाँ पे इतना साल पुराना है वो। अगर उससे ज़्यादा पुराना होगा तो पता लगाना थोड़ा मुश्किल है इस रेडियो कार्बन डेटिंग के माध्यम से। क्लियर? तो यहाँ पर ये थोड़ा लिमिट इसकी ध्यान रखना। सबसे पहली बार इसको यानी इस पर्टिकुलर प्रोसेस को डेवलप किया गया था 1940 में यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के अंदर में। एक व्यक्ति थे विलर्ड लिबे, इन्होंने यहाँ पर इस टेक्निक का यूज़ किया। अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ कि कैसे यूज़ की जाती है। अब सबसे पहली चीज़, इसको अगर लिखना चाहो तो लिख लेना, ये छोटी सी लाइन केस बदल देगी पूरा। रेडियो कार्बन डेटिंग हम कब यूज़ करते हैं? जब कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि एक समय पर जीवित हुआ करता होगा, ठीक है, एक एक ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि जीवित हुआ करता होगा, उसी की ही हम कार्बन डेटिंग कर सकते हैं। कोई नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट की दोस्तों कार्बन डेटिंग नहीं की जा सकती, ध्यान रखना। केवल लिविंग ऑब्जेक्ट की ही कार्बन डेटिंग की जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल कोई एनिमल है, है ना, कोई जानवर है जो पुराना होगा, तीस चालीस हज़ार साल पुराना, उसकी कोई हड्डी मिली है लेकिन वो जीवित था एक समय पर। कोई इंसान है उसकी हड्डियां हैं, प्लांट्स हैं, या कोई पेपर है जिसको बनाया गया रीड से, या कोई लेदर है जिसको एक एनिमल की चमड़ी से बनाया गया है। लॉक्स हैं आप आपको देखने को मिल जाएंगे जिससे घर बनाए जाते हैं लकड़ियों से, वो भी एक समय पर यहाँ पर प्लांट था। तो ऐसी चीज़ें जो कि यहाँ पे एक समय पर जीवित थी, है ना, उनका कोई टुकड़ा अगर मिला है तो उनकी कार्बन डेटिंग की जा सकती है, ध्यान रखना। लेकिन वो चीज़ें लिविंग होनी चाहिए।
अब सवाल यह है कि कार्बन डेटिंग काम कैसे करती है? तो दोस्तों कार्बन डेटिंग में हमेशा किसी भी सामान का जब यहाँ पर उम्र पता लगाते हैं कि हाँ भाई वो कितनी पुरानी है, तो उसमें कार्बन 14 को एनालाइज किया जाता है कि कार्बन 14 की कितनी मात्रा प्रेजेंट है। ठीक है, तो कार्बन 14 दोस्तों क्या होता है, लगातार हमारे ऊपर वाले एटमॉस्फेयर में बनता रहता है कॉस्मिक रे के इफेक्ट से। ठीक है, तो लगातार यहाँ पर ये मन बनता रहता है। हमारे प्लांट्स और एनिमल्स जो होते हैं वो इस कार्बन 14 को इकट्ठा करते रहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड से उनको ये कार्बन 14 मिलता है और फिर उनके यहाँ पर टिश्यूज़ के अंदर में यहाँ पे वो जो कार्बन 14 है वो प्रेजेंट होता है। और जब वो जानवर या प्लांट खत्म होते हैं, मरते हैं, तो वो जो कार्बन 14 है वो खत्म होना स्टार्ट हो जाता है धीरे धीरे। ठीक है, उनके मरने के बाद में कार्बन 14 को थोड़ा थोड़ा समय लगता है और वो धीरे धीरे खत्म होने लगता है, दूसरे एटम्स में बदलने लगता है। ठीक है, तो इसी कार्बन 14 का यूज करके यानी कि इसका एनालाइज करके हम पता लगाते हैं कि ये सामान कितना पुराना है। और दोस्तों कार्बन 14 की जो आधी लाइफ होती है, आधी जिंदगी होती है, वो 5730 साल पुरानी होती है। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और यानी कि मतलब एक कार्बन ये है, समझे, ये कार्बन है, तो इसकी आधी लाइफ क्या होगी, 5730 साल यहाँ पे होगी। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो एटम्स होते हैं इसके बाद कार्बन के इतने साल बाद जो कार्बन है वो धीरे धीरे दूसरे एटम में बदलना शुरू हो जाएगा, यानी कि वो खत्म होना शुरू हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, हम जितने मात्रा में ये कार्बन 14 प्रेजेंट होता है उसी के बेसिस पर हिसाब लगाते हैं कि वो सामान कितना पुराना है। कहोगे कैसे, अब ये थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। पहले ये वाला फोटो देखो। देखो हमारे पास में ना कार्बन 12 और कार्बन 14 दोनों प्रेजेंट होता है, लेकिन कार्बन 12 जो होता है वो स्टेबल होता है, लेकिन कार्बन 14 क्या होता है, धीरे धीरे रिड्यूस होने लगता है, धीरे धीरे खत्म होने लगता है। इसकी आधी जिंदगी यहाँ पर 5730 साल की होती है, जिसको हाफ लाइफ बोलते हैं। अगर आप ये वाला फोटो देखोगे तो सपोज ये आपको एक एनिमल देखने को मिलेगा। इस एनिमल में कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14 तीनों चीज़ें प्रेजेंट है। अब कार्बन 12 तो स्टेबल है, हमें कार्बन 14 का पता लगाना है। स्टेबल है तो मतलब कार्बन 14 जो पहले था, कार्बन 12 जो पहले था वो अभी भी है, तो इससे उम्र पता लगाई नहीं जा सकेगी। केवल कार्बन 14 से दोस्तों उम्र पता लगाई जा सकती है। क्यों? क्योंकि कार्बन 14 धीरे धीरे खत्म होता है। अब सपोज यहाँ पर ये जानवर मर गया और इसके मृत्यु के वक्त में इसके बॉडी में 100% कार्बन 14 था, 100%, तो मतलब उस समय पर केवल डेथ ही हुई है, 100% कार्बन 14 प्रेजेंट है। अब धीरे धीरे यहाँ पर ये खत्म होगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने जैसे बोला इसकी जो आधी जिंदगी है, अब कार्बन 14 ये 100% था और 5730 साल में ये 50% पहुंच जाएगा, ये आधा हो जाएगा। ठीक है, तो कार्बन 14 यहाँ पर आधा हो जाएगा क्योंकि इसकी आधी जिंदगी 5730 साल की होती है। अभी 50% हो गया, अब आगे का समय हो गया तो ये और कम होगा, इसका और आधा हो जाएगा, 25% हो जाएगा। ठीक है, अब ये अगेन हाफ लाइफ हो गई इसकी, तो यहाँ पर 50,000 से यहाँ पर ये समय इतना हो जाएगा।
फिर उसके बाद में थोड़ा और समय हो जाएगा तो 25 का आधा 12.5 हो जाएगा। यानी कि इसका मतलब अगर इस पर्टिकुलर बॉडी में मान लो यहाँ पर ये अब मिला है जानवर, किसी को मिला है, उसने यहाँ पर यह पाया कि भाई इसके अंदर कार्बन केवल 12.5% के आसपास बचा है, तो मतलब वो जो पर्टिकुलर चीज़ है वो 17,190 साल पुरानी है। अब इसका भी आधा कर दोगे, फिर उसका भी आधा कर दोगे, तो ऐसे आधा आधा करते करते हम लोग केवल एक सामान का 50,000 से लेकर 60,000 साल पुराने सामान का पता लगा सकते हैं, क्योंकि एक समय बाद दोस्तों ये जो कार्बन है ये बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा कि उसका उम्र पता लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे पता लगाते हैं भाई? यहाँ पर वो जो सामान उसको देखा जाएगा, उसमें कार्बन कितना प्रेजेंट है, कितने प्रतिशत प्रेजेंट है, है ना, फिर वो रेशियो डिसाइड किया जाएगा। फिर पुराना देखा जाएगा कि भाई कितना प्रतिशत प्रेजेंट है, उसके हिसाब से पता लगा जाएगा, क्योंकि मतलब हिसाब लगा लेंगे भाई उस समय पर यह 100% हुआ करता होगा, फिर आधा हुआ, फिर आधा हुआ, फिर आधा हुआ, इतने इतने सालों में, इतने इतने सालों में आधा हो सकता है। तो ऐसे यहाँ पर दोस्तों साल का हिसाब लगा लिया जाता है। ठीक है, तो अभी जैसे मान लो कोई सामान जैसे कार्बन डेटिंग कर रही है तो पहले उसमें देखेंगे कितना कार्बन 14 प्रेजेंट है, जितने प्रतिशत कार्बन 14 प्रेजेंट होगा उसके हिसाब से हिसाब लगा लिया जाएगा, उसका आधा आधा करके यहाँ पर पीछे जाते चले जाएंगे और यहाँ पर ये इस तरीके से साल को जोड़ते चले जाएंगे। समझ गए? फिलहाल ध्यान रखना जो मतलब 50% जो है, मतलब इसका जो आधा समय है, हाफ लाइफ जो होती है वो 5730 साल की होती है। यही हमें ऐड करते जाना है, हाफ ऑफ लाइफ को देखते चले जाना है, आधा करते करते चले जाना है। समझ गए कि भाई एक समय पर 100% था, अब ये धीरे धीरे कम हुआ, हाफ हुआ, फिर हाफ हुआ, फिर हाफ हुआ, लेकिन यहाँ पर हाफ हाफ होता चला गया, मतलब इसकी आधी लाइफ 5730 साल की है, फिर ये इसमें ऐड हो गया, फिर 5730 इसमें ऐड हो गया। क्लियर हो गया, समझ में आ गए? तो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, कार्बन डेटिंग करते हैं। ठीक है, तारीख का पता लगाया जा सकता है, उम्र का पता लगाया जा सकता है किसी भी चीज़ का। आगे आते हैं, अब जो कार्बन डेटिंग है ये किसी भी चीज़ पर, हर एक चीज़ पर अप्लाई नहीं होती। For example non living things पर ये मैंने मेंशन कर दिया, जैसे कोई चट्टान वगैरह उस पर अप्लाई नहीं होगी। ठीक है, केवल यहाँ पे हम लोग कार्बन डेटिंग 40,000 50,000 साल पुरानी चीज़ की कर सकते हैं, क्योंकि फिर आ, आप कार्बन 14 की आप 8 से 10 साइकिल घुमा सकते हो ऐसे हाफ ऑफ लाइफ करके, फिर उसके बाद यहाँ पे कार्बन 14 कितना आप प्रेजेंट करोगे, फिर वो अनडिटेक्टेबल हो जाएगा, तो उसकी उम्र पता लगाना मुश्किल हो जाएगी। समझ गए? चलिए, मज़ा आया होगा। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में ओटोलिथ रिंग्स के बारे में बात की जा रही है, इंपॉर्टेंट है। ये जो आप रिंग देख रहे हो छोटा सा लकड़ी की तरह आपको दिख रहा होगा, ये मछलियों के कान में प्रेजेंट होती है। ये अभी न्यूज़ में आई हुई है, तो आपने पढ़ना है इसके बारे में। हुआ क्या कि हाल ही में जो यूनिवर्सिटी ऑफ साउथहैम्पटन के बायोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने यहाँ पर एक नई टेक्निक डेवलप की है जिससे जो ओटोलिथ की केमिस्ट्री है दोस्तों वो यहाँ पर समझी जा सकती है। तो ये ओटोलिथ क्या होते हैं यहाँ पे ये बताना ज़रूरी है। ओटोलिथ दोस्तों यहाँ पर एक स्टोनी लंप होता है, एक छोटी सी गांठ कह सकते हो या एक छोटा सा टुकड़ा होता है जो कि मछलियों के कान में प्रेजेंट होता है, उनकी ईयर में प्रेजेंट होता है। ठीक है, ये थोड़ा सा पेड़ की रिंग की तरह दिखाई दे रहा है ना, ये पेड़ है उसकी ऐसी ऐसी रिंग होती है, जब आप पेड़ को काटते हो तो ऐसे रिंग बनी हुई नहीं होती है। तो इस तरीके से यहाँ पे दोस्तों ये दिखाई पड़ रहा है, जो कि फिश की उम्र का भी पता लगाया जा सकता है इससे।
ठीक है, अब अलग अलग प्रकार के दोस्तों आइसोटोप्स जो हैं ऑक्सीजन के अंदर में, मतलब अलग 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 प्रकार के जो आइसोटोप हैं ऑक्सीजन के, वो इस ओलिथ में होते हैं। वो हमें यहाँ पर ये बताते हैं कि जो ये मछली है, ठीक है, आ, मतलब कि वो इंडिकेट करता है टेम्परेचर का। उसके बाद यहाँ कितना टेम्परेचर उस मछली ने फेस किया था जब वो जिंदा थी। तो ये सारी चीज़ें इस ओटोलिथ से यहाँ पर पता लगाई जा सकती है। तो ये जो फिश है, जो मछलियाँ होती हैं, वो कहीं ना कहीं अपने फिटनेस ट्रैकर को अपने कान में लेकर घूम रही होती हैं। इसको यहाँ पर केवल ओटोलिथ रिंग के नाम से नहीं, इसको ईयर स्टोन के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखना। ये कैल्शियम कार्बोनेट स्ट्रक्चर होता है जो कि बिल्कुल जो मछलियाँ होती हैं उनके दिमाग के जस्ट पीछे प्रेजेंट होता है कान के पास में। अब ओटोलिथ भी दोस्तों तीन प्रकार के होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। पहला होता है सगिटा। अब सगिटा बेसिकली सबसे बड़ा वाला ओटोलिथ होता है, ठीक है। सगिटा यहाँ पर हेल्प करता है किस चीज़ को लेकर, ये ओटोलिथ कहीं ना कहीं मछलियों की मदद करता है सुनने में, ठीक है। उनको साउंड सुनाई दे रही है, उनकी हेयरिंग प्रोसेस में काफ़ी हेल्प करता है, साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में बदलने का काम करता है। दूसरा जो ओटोलिथ होता है वो है एस्टेरिस्कस। ये जो टाइप के ओटोलिथ होते हैं दोस्तों, ये अगेन साउंड को डिटेक्ट करने में मदद करते हैं। फिर उसके बाद में आता है लेपिलस। लेपिलस वाला जो ओटोलिथ है ये यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स और उस, उस प्रकार की साउंड को डिटेक्ट करने का काम करता है। तो ये अलग अलग प्रजाति के ओटोलिथ्स हमको देखने को मिलते हैं, ये अलग अलग शेप के होते हैं, अलग अलग साइज के होते हैं, ठीक है। और अलग अलग साइज शेप और अलग अलग साइज डिपेंड करता है मछली के ऊपर। शार्क है, स्केट है, यहाँ पर किस तरीके की मछलियाँ हैं ना, उनके ऊपर यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। अब हम लोग इसके इंपॉर्टेंस की बात करते हैं, आखिरकार इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो दोस्तों ओटोलिथ का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर यह है कि इसका यूज़ किया जा सकता है एक मछली की प्रजाति को आइडेंटिफाई करने के लिए। उसका साइज़ कितना बड़ा था, ओटोलिथ का साइज़ छोटा होगा मतलब मछली छोटी थी, जितना बड़ा साइज़ होगा मतलब मछली का साइज़ उतना बड़ा था। उसकी एज ग्रोथ क्या है, है ना, किस समय पर उसकी डेथ हुई थी, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे पता लगाई जा सकती हैं दोस्तों इस ओटोलिथ के माध्यम से। समझ गए? तो इसी ओटोलिथ को स्टडी करने के साथ साथ यहाँ पे हम लोग और भी पता चीज़ें पता लगा सकते हैं कि पानी का जो सैलिनिटी लेवल है, पानी कितना खारा है, है ना, किस टेम्परेचर में मछली रह रही है, ये सारी इन्फॉर्मेशन पता लगाई जा सकती है। तो ओटोलिथ क्या होता है, I hope आप इसका इंपॉर्टेंस समझ गए होंगे। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला article GS paper number three environment के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बात की जा रही है इंडियन माउस डियर और चौसिंघा के बारे में। तो ये दोनों ही यहाँ पर एनिमल चर्चा में है। क्यों चर्चा में आपको बता देता हूँ। हुआ क्या, एक एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम चल रहा था दो अलग अलग पार्क के बीच में। एक पार्क है इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क और दूसरा है काकतीय जूलॉजिकल पार्क वरंगल में। तो इनके बीच में एक्सचेंज प्रोग्राम चल रहा था। उस एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत दोस्तों इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क में भी दो नई प्रजातियां जानवरों की ऐड की गई हैं। एक है माउस डियर, ये माउस डियर ऐसा दिखता है चूहे की तरह, यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा, लेकिन ये है हिरण, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये चूहा का तरह यहाँ पर नजर आ रहा है, इस चक्कर में माउस डियर बोल रहे हैं। और दूसरा होता है चौसिंगा। तो इन दोनों ही स्पीशीज को अभी ऐड किया गया है इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क में, इस वजह से ये न्यूज़ में है, ठीक है। और डायरेक्टली आपसे आईयूसीएन स्टेटस वगैरह पूछा जाता है, ध्यान रखना। तो माउस डियर की पहले हम बात करेंगे, बाद में चौसिंगा के बारे में बात करेंगे।
तो जो इंडियन माउस डियर है दोस्तों, इसको हम लोग स्पॉटेड शेवरेटिन के नाम से भी जानते हैं। बहुत छोटे साइज का डियर होता है, आप देख पाओगे बहुत ही छोटा है, चूहे की तरह लग रहा है, पीछे का शेप चूहे की तरह, बस आगे यहाँ पर हिरण का मुंह आपको दिख रहा होगा, मुंह भी चूहे की तरह दिख रहा है। ये जो नेक है इसकी वजह से यहाँ पर ये हिरण की तरह दिख रहा है। रात में ये ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। इसका साइंटिफिक नेम है मोशियोला इंडिका। इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो ये दोस्तों, ये जो माउस डियर है ये इंडिया में पाया जाता है, स्पेशली जो हमारा सदर्न इंडिया वाला पोर्शन है वहाँ पर, और कुछ कुछ इसकी प्रजातियाँ नेपाल में भी पाई गई हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। श्रीलंका के अंदर इसकी कुछ अलग वाली प्रजातियां पाई जाती हैं जिसको स्पॉटेड शेवरेटिन के नाम से जानते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम है मोशियोला मेमिना। जो इंडिया में पाई जाती है वो है मोशियोला इंडिका। समझ गए? तो इंडिया में दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में नहीं, फिर भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो ईस्टर्न घाट्स वगैरह हैं, वेस्टर्न घाट्स यानी स्पेशली सदर्न इंडिया, वहाँ पर ये पाई जाती हैं। फीचर्स की बात करेंगे तो बहुत छोटे होते हैं, 25 से 30 सेंटीमीटर यहाँ पर आप कह सकते हो उनकी हाइट होती है। वजन 2 से 4 किलोग्राम होता है बस। फर का कलर यहाँ पे ब्राउन कलर का आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर इनका IUCN status very very important. Mouse deer का जो आईयूसीएन स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में है। इसकी प्रजाति अच्छी खासी अवेलेबल है, इसको कोई ज़्यादा खतरा है नहीं, ये हमें दर्शाता है। अब दूसरा वाला जो डियर है जिसको ऐड किया गया है अभी इंदिरा गांधी पार्क में, वो है चौसिंगा। चौसिंगा नाम से पता चल रहा होगा इसके चार सींग होंगे। तो ये डियर आपको फोटो दिख रहा होगा, इसके चार सींग है, दो आगे हैं और दो यहाँ पर आपको ये पीछे बड़े वाले सींग दिख रहे होंगे। तो चार सींग वाला एक हिरण चौसिंगा, ये पाया जाता है इंडिया और नेपाल दोनों जगह पर। इसका साइंटिफिक नेम है टेट्रीकेरस क्वाड्रिकॉर्निस। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो इंडिया में पाया जाता है, ठीक है, इंडिया में साथ साथ नेपाल में भी देखने को मिलता है, लेकिन इंडिया में ज़्यादा पाया जाता है। स्पेशली जो वुडलैंड एरियाज है वहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। ये भी एशिया में पाया जाने वाला एक बहुत छोटा सा यहाँ पर यह चौसिंगा है, बहुत छोटा सा यहाँ पर कह सकते हो डियर है, ऐसा यहाँ पे बोला जा सकता है। इसका कलर देखोगे येलोइश ब्राउन कलर का है, ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इसका कंजर्वेशन स्टेटस ध्यान रख सकते हो, आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। अगेन इसकी प्रजाति खतरे में है, इसको सुरक्षा देने की हमें ज़रूरत है, आप ऐसा कह सकते हैं। तो इसके बाद हो गई कंजर्वेशन स्टेटस की। और हमेशा एग्जामिनेशन में कंजर्वेशन स्टेटस, आईयूसीएन स्टेटस ही पूछा जाता है, ध्यान रखना। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात की जा रही है एक्सरसाइज विनबैक्स 2023 के बारे में। फटाफट इसको भी डिस्कस करते हैं। तो पहली चीज़ जो एग्जामिनेशन में पूछी जाएगी, जैसे एक सवाल पूछा गया था 2008 में कि बताओ हैंड इन हैंड अभ्यास कौन कौन से दो देशों के बीच में होता है, तो भारत और चाइना के बीच में होता है वो। तो ऐसे यहाँ पे भी आपसे सवाल दोबारा पूछा जा सकता है। विनबैक्स एक्सरसाइज, विनबैक्स वाली, तो विनबैक्स एक्सरसाइज दोस्तों दो देशों के बीच में होती है, वो है इंडिया और वियतनाम। तो हाल ही में भारत के जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, जिसमें अलग अलग ग्रुप्स हैं हमारे, वो वियतनाम पहुंचे हैं इस प्रकार के ज्वाइंट मिलिट्री अभ्यास को कंडक्ट करने के लिए।
तो एक अभ्यास चल रहा है भारत और वियतनाम के बीच में, ध्यान रखना, और उस अभ्यास का नाम देते हैं विनबैक्स। इस अभ्यास की शुरुआत की गई थी 2018 में, पहला एडिशन हुआ था इसका मध्य प्रदेश के अंदर जबलपुर के अंदर में। फिर सालाना यहाँ पर क्या हो रहा है, हम इस प्रकार का ट्रेनिंग इवेंट कंडक्ट करते हैं, कभी इंडिया में कभी भारत में। पिछला एडिशन भारत में हुआ तो इस बार का एडिशन इंडिया में हो रहा है, सॉरी पिछली बार का <laughs> एडिशन भारत में हुआ तो इस बार का एडिशन वियतनाम में हो रहा है, तो इस बार का वियतनाम हो रहा है तो अगले साल का फिर वापस इंडिया में होगा। तो इस तरीके से ऑल्टरनेटिव बेसिस पे काम कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस साल का जो अभ्यास है वो वियतनाम के अंदर हनोई में कंडक्ट किया जा रहा है। यहाँ पे जो इंडियन कॉन्टिजेंट है जिसमें 39 पर्सनल हैं, इंजीनियरिंग रेजिमेंट के, आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के, ये सब यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसको लेकर एक स्पेशल डेटा यहाँ पे प्रेजेंट कर दिया गया, इसको आप देख सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा, भारत और वियतनाम के जो रिलेशंस हैं, स्पेशली जो डिफेंस रिलेशंस हैं, वो और ज़्यादा मजबूत होते हुए नजर आएंगे, एक दूसरे का यहाँ पर ये सपोर्ट कर सकेंगे। यहाँ पर एक मेन फोकस इस अभ्यास का ये भी है कि हम लोग मेडिकल टीम को किस तरीके से डिप्लॉय कर सकते हैं जब भी यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी, कैसे इंजीनियरिंग कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर यह अभ्यास हो रहा है विनबैक्स 2023, ध्यान रखना। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में आर्टिकल 356 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात की जा रही है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 356, फटाफट इसके बारे में डिस्कस करेंगे, जहां पर राष्ट्रपति का शासन या फिर प्रेसिडेंट रूल की भी हम लोग बात करते हैं। तो अभी ये न्यूज़ में है तो फटाफट डिस्कस कर लेते हैं क्या है इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे शायद मैं न्यूज़ लगाना भूल गया हूँ, फिलहाल कोई बात नहीं, हमारा मेन कंटेंट प्रेजेंट है यहाँ पर, ठीक है। तो हमारे भारतीय संविधान का आर्टिकल नंबर 356, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या है ना, हमारा इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो ये बात करता है प्रेसिडेंट रूल की, राष्ट्रपति के शासन की। तो प्रेसिडेंट रूल यहाँ पे किसी भी राज्य में लगाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन प्रेसिडेंट रूल कब लगाया जाता है? जब एक राज्य कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करना बंद कर जाए, वो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं कर पा रहा है प्रॉपर, उसका फेलियर हो चुका है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन काम नहीं कर रहा है, ठीक है, उसके फेलियर की वजह से तब प्रेसिडेंट अपने हाथ में सारी ताकत लेते हैं और वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल इंपोज करते हैं इसी आर्टिकल 356 का इस्तेमाल करके, ठीक है। तो आर्टिकल 356 हम दो तरीके से लगा सकते हैं। पहली चीज, जब प्रेसिडेंट को एक राज्य के गवर्नर की साइड से रिपोर्ट आए कि भाई देखो यहाँ पे स्टेट के अंदर हालात सही नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं कर रहा जा रहा है, तो प्रेसिडेंट के पास में अगर राज्य के गवर्नर की रिपोर्ट आएगी और उसके बाद प्रेसिडेंट यहाँ पे कन्विंस हो, सेटिस्फाई हो कि हाँ बिल्कुल एक राज्य की हालत खराब हो चुकी है, सिचुएशन बेकार है, स्टेट गवर्नमेंट सही से काम नहीं कर पा रही है, हमारे संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है, तब जाके यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल वहां पे इंपोज किया जाता है, ठीक है। तो आर्टिकल 365, इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट रूल इंपोज कर सकते हैं जब एक राज्य अपने यूनियन टेरिटरी, सॉरी अपनी जो सेंट्रल गवर्नमेंट की डायरेक्शन है उसको सही से फॉलो ना करे, कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो ना करे, तब जाके दोस्तों यहाँ पे प्रेसिडेंट अपने हाथ में सारे नियम कानून लेते हैं, वहाँ पे राष्ट्रपति का शासन लगा देते हैं।
सिंपल वर्ड्स में प्रेसिडेंट रूल तब लगाया जाता है जब एक स्टेट गवर्नमेंट सस्पेंड हो जाए, central government sorry state government suspend हो जाए, स्टेट गवर्नमेंट से काम नहीं कर रही है और वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट का एक मेन रोल आ जाएगा, क्योंकि प्रेसिडेंट भी हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट को ही तो रिप्रेजेंट करते हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का मेन रोल यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा। लेकिन क्या इतना आसान है प्रेसिडेंट रूल लगाना? नहीं दोस्तों, इसके लिए पार्लियामेंट्री अप्रूवल लेना ज़रूरी है। ठीक है, तो जब प्रेसिडेंट रूल को हमें लगाना होता है तो उसको कहीं ना कहीं हमारे पार्लियामेंट के दोनों हाउस, राज्यसभा लोकसभा, दोनों से अप्रूवल चाहिए होता है। सबसे पहली बात यहाँ पे अप्रूवल मिलेगा, पहली बात इसका इशू रखा, दो महीने के अंदर अंदर अप्रूवल मिलेगा, फिर अप्रूवल मिलने अप्रूवल भी सिंपल मेजोरिटी से मिलना होगा, देन उसके बाद जाकर प्रेसिडेंट छः महीने के लिए स्टार्टिंग में इस प्रेसिडेंट रूल को लगा सकते हैं, छः महीने के लिए। और बाकी इसको बढ़ाते बढ़ाते यानी छः महीने बाद फिर छः महीने बाद फिर इस तरीके से बढ़ाते बढ़ाते तीन साल तक यहाँ पे वो जो ये प्रेसिडेंट रूल है इसको लगा सकते हैं। थ्री इयर्स तक यहाँ पर इसको एक्सटेंड कर सकते हैं लगातार। लेकिन पता जब थ्री इयर्स तक एक्सटेंड कर सकते हैं तो प्रेसिडेंट की बिल्कुल पावर है, प्रेसिडेंट ने यहाँ पर स्टेट पर सब कुछ खत्म कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल चल रहा है। तो इस वजह से क्या हुआ, संविधान में 1978 के अंदर में फोर्टी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया, चौवालीसवां संशोधन किया गया संविधान में, और उस संशोधन के तहत दोस्तों कुछ रुकावटें लेकर आई गई कि जो प्रेसिडेंट रूल है वो एक साल तक होना चाहिए, एक साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अभी क्या हो रहा है, यहाँ पर छः छः महीने का लगाते लगाते वो तीन साल तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है, पार्लियामेंट्री अप्रूवल के साथ साथ हर छः महीने बाद फिर से बढ़ा सकते हैं पार्लियामेंट्री अप्रूवल के साथ। लेकिन यहाँ पर यह अमेंडमेंट के तहत मांग ये की गई कि प्रेसिडेंट का जो रूल है वो एक साल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, एक साल तक रहे, ठीक है, तो एक साल से ज़्यादा ना हो, और तब तक ना हो जब मान लो कि मतलब अगर सिचुएशन नॉर्मल हो चुकी है तो हट जाना चाहिए, लेकिन मान लो अगर यहाँ पर एक नेशनल इमरजेंसी चल रही है देश में तो उसको एक्सटेंड कर सकते हैं, या फिर कह सकते हो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सर्टिफाई किया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि प्रेसिडेंट का रूल यहाँ पे चाहिए स्टेट के अंदर में, क्योंकि वहाँ पे डिफिकल्टीज हो रही हैं असेंबली इलेक्शंस को कंडक्ट करने में, तब भी यहाँ पर दोस्तों प्रेसिडेंट का रूल चल सकता है। ये दो कंडीशंस होनी चाहिए, उसके बेसिस पर बात की जा रही है, तब आप एक साल से आगे इस प्रेसिडेंट रूल को बढ़ा सकते हो। सवाल यह है कि अगर प्रेसिडेंट रूल कहीं पर लग जाए तो उसके बाद क्या होता है? उसके बाद कह सकते हो प्रेसिडेंट के पास में सारी ताकत है, ठीक है, एक गवर्नर आएंगे और गवर्नर बेसिकली यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो गवर्नर यहाँ पर उस स्टेट को कंट्रोल करेंगे, लेकिन वो प्रेसिडेंट के बिहाफ में काम कर रहे होंगे। तो प्रेसिडेंट के पास में पावर होगी वो डिक्लेयर करने की कि जो स्टेट लेजिस्लेचर की पावर है वो सब यहाँ पे पार्लियामेंट एक्सरसाइज करेगी, पार्लियामेंट यहाँ पर फॉलो करेगी, पार्लियामेंट चलाएगी। समझ गए? तो एक जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, या क्योंकि प्रेसिडेंट का शासन जैसी लगेगा, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो सस्पेंड हो जाएगी या डिसॉल्व कर दी जाएगी प्रेसिडेंट के माध्यम से, क्योंकि उसका कोई रोल है नहीं, क्योंकि अब सेंट्रल गवर्नमेंट रूल करेगी वहां पर, क्योंकि उन्होंने तो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम किया नहीं, इस वजह से तो प्रेसिडेंट रूल आया था।
आई होप आपको यहाँ पर ये जो बात है वो अच्छे से क्लियर हो चुकी है प्रेसिडेंट रूल को लेकर। समझ गए? चलिए, मतलब मैंने आपको एक मोटा मोटा समझाने की कोशिश की है, अभी कभी डिटेल से समझाने का वक्त आया तो बहुत डिटेल्स आपको बढ़िया तरीके से समझा सकते हैं, बट अभी के लिए इतना समझ सकते हो कि ये न्यूज़ में बना हुआ है। नाउ फाइनली आते हैं Editorial Discussion पे। मैं आपको कहूँगा कि आज का The Hindu newspaper ओपन करो और वहाँ का एडिटोरियल सेक्शन ओपन करो, आपको एक भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगा, ठीक है, काम का नहीं मिलेगा। आप इंटरेस्टिंग के लिए, अपने एंटरटेनमेंट के लिए पढ़ना चाहते हो ठीक है, लेकिन वो एग्जाम में हेल्प नहीं करेगा। हमारा मेन पर्पज़ है हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे के सारे डिस्कशन को लेकर चल रहे हैं, समझ गए? तो इस वजह से वीडियो में मैं हर एक, एक रेलिवेंट कंटेंट ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ। इस वजह से वीडियो का इंपॉर्टेंस बढ़ चुका है पिछले तीन दिनों में। तो दोस्तों आज का जो हमारा एडिटोरियल है वो हमने इंडियन एक्सप्रेस से लिया है और एक अच्छा article GS paper number three economy से आप इसको लिंक कर सकते हो। यहाँ पर क्या बात की जा रही है इस एडिटोरियल में? बात की जा रही है जो हमारी कंसल्टेंसी फर्म्स होती हैं दोस्तों, आपको पता होगा कि आपने भी कहीं पर सुझाव लेना है किसी चीज़ को लेकर, अलग अलग प्रकार के कंसल्टेंट होते हैं, फाइनेंशियल कंसल्टेंट होते हैं जो आपको पैसों के लिए सुझाव देंगे, आपका यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। आप परेशान हो, आपको कोई सोल्यूशन नहीं दिख रहा है, तो आप कंसल्टेंसी लेने जाते हो, लोगों का थोड़ा सा यहाँ पे सुझाव लेने जाते हो, उसके लिए वो कंसल्टेंसी सर्विस दे रही होती हैं कंपनियाँ, उसके लिए बदले में आपसे चार्ज लेती हैं एक, समझ गए, आपको सोल्यूशन देने का। तो ये बोला जा रहा है कि जो कंसल्टेंसी फर्म्स हैं वो हमारी सरकार के लिए भी काम कर रही हैं, लेकिन उनको रेगुलेट करना ज़रूरी है, नहीं तो फिर वो कंसल्टेंसी कंपनियां गलत तरीके से काम कर रही हैं जिसका इंपैक्ट पूरे देश पर पड़ेगा। तो यही चीज़ यहाँ पे राइटर ने डिस्कस की है, एलियास जॉर्ज ने यहाँ पर आर्टिकल डिस्कस किया है, बेहतरीन तरीके से बड़े बड़े एग्जाम्पल दिए हैं, वो एग्जाम्पल भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हम समझ लेते हैं पूरा मैटर क्या है। अब दोस्तों यहाँ पे सरकार के जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं ना आज के समय पर, वो ज़्यादातर विश्वास करते हैं कंसल्टिंग सपोर्ट के ऊपर में। फॉर एग्जाम्पल स्वच्छ भारत मिशन हुआ, रिवर गंगा हुआ, जल जीवन मिशन हुआ, ये सारे मिशंस काम कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए हमने कहीं ना कहीं किसी ना किसी कंसल्टेंसी फर्म से सपोर्ट ले रखा है, कंपनी से सपोर्ट ले रखा है कि भाई यहाँ पर आपका सुझाव क्या है, हमें क्या करना चाहिए। इस तरीके से सरकार के प्रोजेक्ट्स काम कर रहे हैं। तो वो कंसल्टेंसी फर्म यहाँ पे सरकार से कुछ पैसे लेती हैं, चार्जेस लेती हैं, उसके बदले में अपनी यहाँ पर सजेशन देती हैं, समझ गए? तो हमारी जो केंद्र सरकार है वो लगातार क्या कर रही है, कंसल्टेंसी फर्म के साथ में एंगेज होती चली जा रही है, ताकि भारत को, जो भारत का विजन है दो हज़ार सैंतालीस तक एक डेवलप्ड कंट्री बनना, इसको तुरंत यहाँ पे हम जल्द से जल्द अचीव कर सकें। इसलिए यहाँ पे कंसल्टेंसी फर्म का सहारा लिया जा रहा है। हाल ही की एक न्यूज़ रिपोर्ट ने यह बताया, उन्होंने हाईलाइट किया कि जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने लगभग 5000 मिलियन रुपीस फीस पेमेंट की है अलग अलग कंसल्टेंसी फर्म्स को, दुनिया भर के अलग अलग कंसल्टेंसी फर्म्स को पिछले पाँच सालों में इतना रुपया दिया गया इनको। क्यों? इनसे यहाँ पर कोई ना कोई सर्विस ली गई है, कोई यहाँ पर सजेशन लिए गए, ठीक है। ये बात यहाँ पर दोस्तों निकल कर आती है। तो आप समझ रहे होंगे कि कंसल्टेंसी फर्म्स का कितना इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे नजर आ रहा है।
अब जैसे यहाँ पर अब पहला एग्जाम्पल यही हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं, आखिरकार कंसल्टेंसी फर्म्स होती क्या है। ठीक है, तो कंसल्टेंसी फर्म दोस्तों यहाँ पर एक प्रकार का बिजनेस है जो कि आपको प्रोफेशनल एडवाइस देता है, सोल्यूशन देता है दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस को, दूसरे संगठन को जो भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। तो कंसल्टेंसी फर्म्स के अंदर में दोस्तों एक्सपर्ट्स होते हैं अलग अलग फील्ड के, मैनेजमेंट के, इंजीनियरिंग के, फाइनेंस के, हेल्थ केयर के, ये सारे एक्सपर्ट्स यहाँ पे इस फर्म के अंदर में होते हैं। वो क्या करते हैं, एक फी चार्ज करते हैं अपनी सर्विस के लिए। ठीक है कि भाई यहाँ पर आपका ये प्रोजेक्ट है, चलो हम आपको राय देते हैं कैसे काम करना है आपको, आपको एक प्रोफेशनल एडवाइस देते हैं, पक्का काम करेगी, आपको प्रॉफिट होगा, फायदा होगा। ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे वो सर्विस देते हैं। अब ऐसी कई सारी कंसल्टेंसी फर्म खड़ी हुई हैं आज के समय पर हमारे इंडिया में भी। एक इंडिया के एग्जाम्पल दूँ तो जैसे टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, जिसको हम टीसीएस के नाम से जानते हैं, उसके अलावा मैकेंजी एंड कंपनी, देन उसके बाद में डेलॉइट आपको देखने को मिल जाएगी ये। तो इस तरीके दोस्तों यहाँ पर कई सारी कंसल्टेंसी फर्म्स आपको यहाँ पे नजर आती हैं। अब सवाल यह है कि कंसल्टेंसी फर्म का हमारी पब्लिक पॉलिसी मेकिंग में फ़ायदा क्या होगा, यानी कि जो सरकार अलग अलग नीतियाँ जब बनाती है तो उसमें इन कंसल्टेंसी फर्म्स के सर्विसेज को ले रही है तो उसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, क्या फ़ायदे हो सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है स्पेशलाइज एक्सपर्टीज। सबसे पहला फ़ायदा यह है कि जो कंसल्टेंट्स होते हैं दोस्तों, ये इनके पास में एक अलग नॉलेज और एक्सपर्टीज होती है जो सरकार की एजेंसी के पास में नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर ज़रूरी होता है कि भैया अगर कोई प्रोग्राम सरकार ला रही है, कोई नीति बनाना चाहती है, तो एक बार कंसल्टेंसी फर्म के साथ में डिस्कशन कर लिया जाए। हो सकता है उनकी कुछ और एडवाइस हो, हो सकता है कुछ अच्छी एडवाइस हो जाए, उससे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो जाए, प्रोग्राम को अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट कर सकें। तो ऐसा यहाँ पर हो सकता है। पहला फ़ायदा यह है कि भाई उसमें एक्सपर्टीज़ होते हैं। दूसरा यहाँ पर फ़ायदा यह है कि फ्लेक्सिबिलिटी ऑन डिमांड स्किल, यानी जो पब्लिक पॉलिसी अगर आप दोस्तों देखते हो ना, जो अभी हम नीतियाँ वगैरह सब बनाते हैं, तो आज के समय पर तेज़ी से डिजिटाइजेशन हो रहा है, तेज़ी से यहाँ पर सारी चीज़ें डिजिटलाइज हो रही हैं, बदल रही हैं। तो हमें स्पेशल टेक्निकल स्किल्स की ज़रूरत है और जो कि इन कंसल्टेंट्स के पास में है, तो ये हमको एक अच्छा फ्लेक्सिबल कह सकते हो कि स्किल्स प्रोवाइड करवा सकते हैं। सरकार यहाँ पे बढ़िया से इन एक्सपर्टीज़ को यूज़ कर सकती है जब इनको ज़रूरत पड़ सकती है, जब इनको ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ये भी एक बहुत बड़ा यहाँ पर इस्तेमाल देखने को मिलेगा। जैसे समय के साथ चीज़ें बदल रही हैं तो कंसल्टेशन कंसल्ट कंसल्टेशन भी लिया जा सकता है समय के हिसाब से। फिर एक और यहाँ पर फ़ायदा है डाइवर्सिटी ऑफ पर्सपेक्टिव्स, यानी जो कंसल्टेंट हैं वो दोस्तों अलग अलग प्रकार की जो सर्विसेज है वो ऑफर करते हैं, एक इनोवेटिव अप्रोच देने की कोशिश करते हैं, जो स्पेशली यहाँ पे प्रॉब्लम है उसको यहाँ पर तुरंत सॉल्व करने की यहाँ पर अपने अंदर एक पोटेंशियल को रखते हैं, ऐसा हम यहाँ पर कह सकते हैं। तो जो डाइवर्सिटी है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा सोल्यूशन लोगों को दे सकती है। जब इंसान पूरी तरह से फंस चुका है, कोई उसको उपाय नहीं दिख रहा है, तभी तो वो कंसल्टेंसी फर्म्स की तरफ जा रहा है।
फिर उसके बाद यहाँ पे राइटर एक और एक और फ़ायदा बताते हैं। इससे क्या होगा, प्रोजेक्ट की एफिशिएंसी इंप्रूव हो सकती है। जब यहाँ पे कंसल्टेंट के साथ में डिस्कशन किया जाएगा तो इससे सरकार क्या हो गया, सरकार को मान लो कोई प्रोग्राम इंप्लीमेंट करना है, कोई पॉलिसी बनानी है, उसमें उन्हें ये चैलेंजेस दिख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर वो शेयर कर सके हैं और वो चैलेंजेस को निपटाया जा सकता है, है ना। प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी कंसल्टेंसी फर्म। इससे यहाँ पर कॉस्ट इफेक्टिव और एफिशिएंट सोल्यूशन मिल जाएगा, जिससे कि यहाँ पर आप कह सकते हो कंसल्टेंसी फर्म को भी फायदा होगा और आराम से यहाँ पर सरकार उन पॉलिसी को इंप्लीमेंट भी कर सकती है, ठीक है। तो कहोगे सही तो है, क्या दिक्कत है, थोड़ा पैसे तो जा रहा है, चीज़ें अच्छी हो पा रही हैं, पॉलिसीज अच्छी बन पा रही हैं। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, ये तो एक तरफ आपने पढ़ लिया, लेकिन हम UPSC एस्पिरेंट जो होते हैं ना, वो एक ही साइड घूम जाते हैं। आपने कभी बायसनेस नहीं रखना है। आपने क्या ध्यान में रखना है कि आपने अगर ये फ़ायदा पढ़ लिया इन कंसल्टेंसी फर्म्स का, तो आपको इसके चैलेंजेस भी पढ़ने हैं। और फ़ायदे से ज़्यादा दोस्तों इसके कहीं ना कहीं बहुत सारी चुनौतियाँ भी हैं आज के समय पर। तो पहली चुनौती यहाँ पर क्या है, ज़रा इसको डिस्कस करते हैं। आखिरकार कंसल्टेंसी फर्म्स का होना कितने चैलेंजेस हो सकते हैं। पहला, hollowing out of government capabilities. भाई आप हर चीज़ पर, छोटी छोटी बातों पर कंसल्टेंसी ले रहे हो किसी कंपनी से, तो आपकी डिपेंडेंसी उनके ऊपर हो जाएगी। आप अपना दिमाग यूज़ नहीं कर रहे हो, आपकी जो एसेंशियल स्किल्स हैं वो कहाँ गई, वो खत्म हो रही हैं, आपकी नॉलेज खत्म हो रही है, आप नहीं सोच पा रहे हो, आपका एक्सपर्टीज खत्म हो रहा है, आपकी डिसीजन मेकिंग खत्म हो रही है, आप केवल और केवल उनके ऊपर डिपेंडेंट हो, वो बता देंगे जैसा वैसा हम कर देंगे, भले ही वो गलत बताएं या सही बताएं, ठीक है, पहली प्रॉब्लम। दूसरा, excessive dependence and mission creep. यहाँ पर सबसे बड़ा रिस्क यह है कि सरकारी ऑफिशियल्स जो हैं दोस्तों, ये कभी-कभी बहुत ज़्यादा रिलायंट बन जाता है। ऐसा कई सारे कंट्रीज़ में भी देखा जाता है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिपेंडेंट हो गए कंसल्टिंग टीम्स के ऊपर में। छोटे-छोटे टास्क करने के लिए भी यहाँ पर वो कंसल्टेंसी ले रहे हैं, और ये डिपेंडेंसी क्या कर सकती है, मिशंस को और बर्बाद कर सकती है, ठीक है। यहाँ पर गवर्नमेंट का जो रोल है, गवर्नमेंट का जो दिमाग है वो खत्म हो रहा है, उनकी जो स्किल्स है वो यहाँ पर खत्म हो रही हैं। फिर एक और प्रॉब्लम यहाँ पर बताई जा रही है, lobbying for repeat work and policy influence. मतलब जो ये कंसल्टिंग फर्म्स होती हैं दोस्तों, ये कई बार सरकारी कर्मचारियों के साथ में अपने संबंधों को, रिलेशनशिप्स को अच्छी तरीके से एस्टेब्लिश कर लेती हैं, और एस्टेब्लिश करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं फिर उसके बाद में जो घोटाले हैं वो शुरू होने लगते हैं। यहाँ पर एक सबसे बड़ी चिंता यह है कि जो ये कंसल्टेंसी फर्म्स होती हैं, ये अपनी हद से ज़्यादा यहाँ पर फिर पॉलिसीज़ के अंदर में अपने आप को लाने लगती हैं, कोशिश करते हैं बहुत ज़्यादा चेंजेस करने की, कभी-कभी अपने बेनिफिट के लिए यहाँ पर काम करना शुरू कर देती हैं, ठीक है। और एक और दिक्कत वाली बात यह है कि जो पब्लिक पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स हैं दोस्तों, इनका डिस्टॉर्शन करना, यानी कंसल्टेंसी फर्म का जब भी आप किसी नीति को बना रहे हो, लोगों के लिए बना रहे हो, उसमें कंसल्टेंसी फर्म्स को इन्वॉल्व कर रहे हो, ठीक है, उनको बिल्कुल प्रायोरिटी के ऊपर रख रहे हो, तो ये सही चीज़ नहीं है दोस्तों। ये लंबे लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट के लिए काम नहीं करेगा।
और इससे यहाँ पर कहीं ना कहीं जो हमने पॉलिसीज़ बनाई हैं वो और ज़्यादा बर्बाद हो सकती हैं, क्योंकि आपने पूरी तरह से उनके ऊपर डिपेंडेंसी रखी हुई है। फिर एक और प्रॉब्लम यहाँ पे आती है, वो है कंसल्टोक्रेसी। ये जो टर्म है कंसल्टोक्रेसी, ये रिफ्लेक्ट करती है कि कभी-कभी जो कंसल्टेंट्स का इन्फ्लुएंस है वो सरकारी स्ट्रक्चर में ज़्यादा हो जाता है। अब ये ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करने लगते हैं और ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करने के साथ साथ दोस्तों सरकारी संस्थाओं की जो कैपेबिलिटीज़ हैं, जो इनका काम करना है, जो उनके फंक्शनिंग्स हैं, वो यहाँ पर धीरे धीरे ख़त्म होने लगती हैं। इन्हीं का रोल बढ़ने लगता है और जब इनका रोल बढ़ने लगता है, सरकार भी डिपेंडेंट हो चुकी है, सरकार का इनके बिना काम नहीं चल रहा है, उनको अच्छा अमाउंट भी मिल रहा है, तब यहाँ पे एक आता है करप्शन, तब भ्रष्टाचार शुरू हो जाता है। ठीक है, और फिर क्या होता है, जो गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ हैं दोस्तों, जब जब वो कंसल्टिंग फर्म्स के साथ में बातचीत कर रही होती है तो यहाँ पर कंसल्टिंग फर्म्स कई सारी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती हैं करप्शन के लिए कि भाई यहाँ पर ये पॉलिसी हो सकती है, इससे बहुत सारा पैसा सरकार को बचेगा, बहुत सारा पैसा हमारे पास में आएगा। समझ गए। और कुछ साल पहले सीबीआई की एक रिपोर्ट आई थी, उसमें यही रिवील किया गया था करप्शन स्कैंडल बहुत बड़ा चल रहा है। जो कंसल्टिंग फर्म्स हैं दोस्तों वो कहीं ना कहीं करप्शन स्कैंडल के अंदर में प्रेजेंट थी। स्टेट गवर्नमेंट की जो यहाँ पर एंटरप्राइजेस है वो यहाँ पर प्रेजेंट थी, उनके बीच में अपनी डील्स हुई हुई थी, उसके हिसाब से वो काम कर रहे थे, फंड्स को डाइवर्ट कर रहे थे, प्रोजेक्ट का जो फंड आ रहा था स्टेट के पास में वो इधर उधर डाइवर्ट कर रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से जो करप्शन है वो यहाँ पर हमको देखने को मिल जाता है जब डिपेंडेंसी ज़्यादा बढ़ जाएगी तब। अब बात यहाँ पर यह है, इसका वे फॉरवर्ड क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है। राइटर ने बोला है सबसे पहला सोल्यूशन है रेगुलेटरी सेफगार्ड, यानी कंसल्टेंसी ग्रुप के साथ में बातचीत करना, एंगेजमेंट करना। इसको ज़रूरत है कि इसको रेगुलेट किया जाए बहुत डिटेल से, कॉम्प्रहेंसिवली रेगुलेट किया जाए और एक ट्रांसपेरेंसी मेंटेन की जाए, भैया क्या डिस्कशन चल रहे हैं, है ना। कंसल्टेंसी ग्रुप का पूरा इतिहास हमारे पास में होना चाहिए। फिर दूसरा डिस्क्लोजर ऑफ वैल्यू एडेड, ठीक है, यहाँ पर कई सारी चिंताएं होती हैं ट्रांसपेरेंसी को लेकर। कई बार यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो सरकार और कंसल्टेंसी फर्म्स के बीच में बनी रहती हैं, लेकिन उसको ट्रांसपेरेंट करना ज़रूरी है, लोगों तक यहाँ पर वो इन्फॉर्मेशन पहुँचनी ज़रूरी है। जितना ट्रांसपेरेंसी होगी करप्शन के चांसेस उतने कम रहेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हम एक अलग से बॉडी बना सकते हैं, इंडिपेंडेंट बॉडी हो सकती है, कोई ओम्बड्समैन, ऑडिटर, वॉचडॉग हो सकता है जिसको बना सकते हैं, जिसका मेन काम होगा ये कंसल्टेंसी फर्म्स और सरकार के जो प्रोजेक्ट्स हैं इनके बीच में परफॉर्मेंस, आउटकम, इंपैक्ट, इन सबको एनालाइज करना, मॉनिटर करना। समझ गए? I hope दोस्तों आपको यहाँ पर अच्छे से पूरी की पूरी क्लैरिटी मिल चुकी है कंसल्टेंसी फर्म्स को लेकर। नाउ अब थोड़ा सा यहाँ पे हम डिटेल से डिस्कस करते हैं, सॉरी डिटेल से हमने डिस्कस कर ही लिया है। अब आता है आज का मेंस का क्वेश्चन। मेंस का क्वेश्चन इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड था, बढ़िया सा आंसर आप लिख सकते हो। क्वेश्चन क्या है? Examine the challenges posed by excessive dependence on consultancy firms in government projects. सरकारी प्रोजेक्ट की जब बात आती है तो कंसल्टेंसी फर्म्स के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाना कितना बड़ा चैलेंज हो सकता है, कितनी बड़ी चुनौती हो सकती है, ये आपने बताना है। दूसरा, कैसे हम इन चैलेंजेस, इन चुनौतियों से लड़ सकते हैं और इसके लिए क्या-क्या हम लोग नई पॉलिसीज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ये आपने समझाना है ढाई सौ शब्दों में। एक बार हिंदी में भी रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट्स भी इसको अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। तो क्वेश्चन है, सरकारी परियोजनाओं में परामर्श फर्मों पर अत्यधिक निर्भरता से उत्पन्न चुनौतियों की जांच करें। नीतियों के प्रभावी और नैतिक कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए इन चुनौतियों को कैसे कम किया जा सकता है वो बताएं। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 के आसपास लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लेकर सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को लेकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करना है। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा ग्रुप काम कर रहा है। I hope दोस्तों आप विजिट करोगे। चलिए फाइनली आते हैं हम लोग अपने prelims rapid fire test series के ऊपर में। तो आज भी जो भी हमने डिस्कशन किया है, अगर आपने अच्छे से कंसंट्रेशन यूज़ करने के बाद में पूरे वीडियो को सुना है तो अच्छे से आप सभी क्वेश्चन के सही सही उत्तर दे पाओगे। चलिए अब मैं एक एक करके पहले सारे क्वेश्चंस बताऊंगा, आप उसका आंसर देते हुए चलना और फिर एक साथ लास्ट में सभी क्वेश्चंस के आंसर दूंगा, आप उसको रीमैच करना, चेक करना कितने आपने सही किया और कितने गलत किया, और बिल्कुल सच्चाई के साथ में, ऑनेस्टी के साथ में जो भी आपका स्कोर आएगा, चाहे आपने एक सही किया हो, चाहे दो सही किया हो, चाहे सारे सही किए हो, वो ऑनेस्टी वाला जो स्कोर है वही लिखना है नीचे कॉमेंट सेक्शन में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बात करता है, question number one, which of the following statements is correct about radio carbon dating. Radio carbon dating को लेकर इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहला, इस रेडियो कार्बन डेटिंग का हम यूज कर सकते हैं इनऑर्गेनिक मटेरियल की एज का पता लगाने के लिए, या फिर ये जो रेडियो कार्बन डेटिंग है दोस्तों ये रिलाई करता है स्टेबल आइसोटोप कार्बन 12 के ऊपर, यानी कार्बन 12 के माध्यम से पता लगाया जाता है। तीसरा, रेडियो कार्बन डेटिंग का हम यूज करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जो कि एक समय पर जीवित था। चौथा बोलता है कि रेडियो कार्बन डेटिंग यहां पर क्या कर सकता है, ये एक्यूरेटली डिटरमाइन कर सकता है एक मटेरियल की एज को, चाहे वो मिलियंस ऑफ साल पुराना भी हो, मिलियंस ऑफ साल पुराने मटेरियल की एज को भी डिटरमाइन कर सकता है। तो बताओ, एक लॉजिक लगाकर आप बता सकते हो कि इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट आंसर दो। नाउ दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है एक्सरसाइज विनबैक्स के बारे में। एक्सरसाइज विनबैक्स इंडिया और दूसरा कौन सा देश है जिसके बीच में कंडक्ट की जाती है? Option number A Australia, B Japan, C Bhutan या फिर डी वियतनाम। बताओ क्या होना चाहिए इसका आंसर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है फोर हॉर्न एंटीलोप के बारे में, जिसको चौसिंगा भी बोलते हैं। तो चौसिंगा को लेकर दोस्तों दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, चौसिंगा केवल और केवल इंडियन सबकॉन्टिनेंट में पाया जाता है। दूसरा, चौसिंगा का जो एंडेंजर सॉरी चौसिंगा को आईयूसीएन के रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है ओटोलिथ के बारे में। तो ओटोलिथ को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ओटोलिथ एक प्रकार का स्टोनी लंप है जो कि मछली की कान में प्रेजेंट होता है। दूसरा, ओटोलिथ को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, आ, कह सकते हो कि एक पर्टिकुलर मछली की स्पीशीज को आइडेंटिफाई करने में, उसका साइज, उसका एज का पता लगाने में। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन नंबर है one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे तीन चार क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने इन क्वेश्चंस को सही सही अटेम्प्ट किया होगा। चलो देख लेते हैं यहाँ पर इन क्वेश्चंस के आंसर क्या है फटाफट, ताकि आप मैच कर सको। तो यहाँ पे पूछा गया था ओटोलिथ को लेकर बताओ तीन स्टेट सॉरी दो स्टेटमेंट से कौन सा सही है। यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे ओटोलिथ बिल्कुल एक स्टोनी लंप है जो कि मछली के कान में प्रेजेंट होता है, और हाँ बिल्कुल ये एक मछली की स्पीशी, उसकी साइज वगैरह पता लगाने में हेल्प कर सकता है। ये आपको पढ़ाया था अभी। तो both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया चौसिंगा को लेकर बताओ दो स्टेटमेंट से कौन सा सही है। केवल पहला वाला सही है कि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, वहाँ पे एंडेमिक है, अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है, वहाँ पर भी थोड़ा बहुत नेपाल में देखने को मिलता है, तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में वैसे ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो पहला वाला सही है। दूसरा वाला यहाँ पे गलत है। क्यों? क्योंकि चौसिंगा को दोस्तों आईयूसीएन के रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड नहीं वल्नरेबल कैटेगरी में कवर किया गया है। ये आपको पढ़ाया गया था वल्नरेबल कैटेगरी, ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में। तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट माना जा सकता है। तो दूसरा वाला गलत है, पहला वाला one only is the correct answer. चलिए आगे आते हैं। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया एक्साइज विनबैक्स कौन कौन से देशों के बीच में कंडक्ट की जाती है। तो एक तरफ तो इंडिया है, दूसरा यहाँ पर वियतनाम आपको देखने को मिल जाता है। फिर आपसे पूछा गया कि रेडियो कार्बन डेटिंग बताओ यहाँ पर इस ये जो स्टेटमेंट है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रेडियो कार्बन डेटिंग को लेकर। तो इसका सही उत्तर है थर्ड। रेडियो कार्बन डेटिंग का हम यूज करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का पता लगाने के लिए, उसकी एज पता लगाने के लिए जो कि यहाँ पर एक समय पर जीवित था, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। तो ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या था कि बताओ भैया ये जो तीनों कंपनी है इन तीनों में से पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कौन सी है। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, तीनों की तीनों यहाँ पर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। तो वन टू एंड थ्री तीनों हमारे सही उत्तर हैं। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।